कह रहे हैं कि महंगाई की लहर दौड़ रही है, लोग कह रहे हैं कि बेरोजगारी की लहर दौड़ रही है, लोग कह रहे हैं बहुत समस्याएं हैं, जो तकनीकी जो जमीनी समस्याएं हैं उनकी लहर दौड़ रही है, वो लहर आपको नजर नहीं आ रही। इस बार आपको क्यों ऐसा लग रहा है, ये टेम्पो आप क्यों समझ रहे हैं आपका हाई है कि आप बीजेपी को पटखनी देने के बिल्कुल तैयार हैं?
ना, आम आदमी पार्टी का हमेशा से लालच देना, सस्ती बिजली दे दो, फ्री में बिजली दे दो, फ्री में पानी दे दो।
आप नहीं देंगे, फ्री में नहीं देंगे। सिर्फ चाचा अगर भतीजे के साथ गए तो ही जीवंत है, वरना कुछ है नहीं आपका।
ये उन्हीं ने जो बताया कि महंगाई अभी अपने चरम सीमा पर शायद नहीं गई उनके हिसाब से, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि महंगाई कब बढ़ेगी?
सभी क्षेत्रों में समुचित विकास की लहर दौड़ रही है और जो भी कार्य हैं वो लगातार पूरे हो रहे हैं और इसमें किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है।
जब बीजेपी की सरकार आती है तभी क्यों राम मंदिर उठता है?
हम व्यापारी उसके साथ जाएंगे जो व्यापारी वर्ग की बात करेगा।
मुस्लिमों की बात कर जाते हैं, हिंदुओं की बात कर जाते हैं, व्यापारी वर्ग की बात क्यों नहीं होती? नमस्कार, Mahaul Garam Hai में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। इस वक्त हम लखनऊ में मौजूद हैं। और लखनऊ में क्यों मौजूद हैं? क्योंकि लखनऊ के लिए कहा जाता है कि दिल्ली का जो रास्ता है वो लखनऊ से होकर गुजरता है, लेकिन दरअसल आज की तस्वीर ये है कि लखनऊ अगर किसी को पहुंचना है तो uttar pradesh का जो चुनाव है वो अहम हो जाता है। uttar pradesh में विधानसभा चुनाव होने हैं, कुछ महीने भर बाकी है। ऐसे में ये जो दंगल शुरू हुआ है चुनावी राजनीतिक पार्टियों के बीच पे, इस दंगल का अंत तब होगा जब मतपेटियां खुलेंगी। मतपेटियों के साथ किसकी किस्मत खुलेगी ये भी अहम है, लेकिन उससे पहले जमीनी हकीकत क्या है और कौन सी पार्टी किसके साथ गठबंधन करने की अभी भी कोशिशों में है और कौन अपनी कोशिशों को सफल आयाम दे चुकी है, कौन सी राजनीतिक पार्टी गर्दिश में है, इसको जानने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही साथ माहौल क्या है इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। तो इस चुनावी कार्यक्रम में जो चुनावी चर्चा है उसको शुरू करेंगे। उससे पहले दर्शकों के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए, एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत करिए कार्यक्रम का। इसके साथ ही हम अपने मेहमानों से आपका तारुफ करा देते हैं, परिचय करा देते हैं। हमारे साथ शिवम पांडे जी मौजूद हैं, आप प्रसपा से हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। एक बार जोरदार तालियां हो जाए शिवम पांडे जी के लिए। इसके साथ ही मेरे साथ बीजेपी का पक्ष रखने के लिए हैं शिवम शुक्ला जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। जोरदार तालियां हो जाए शिवम शुक्ला जी के लिए। इसके साथ ही मेरे साथ ताराचंद यादव जी मौजूद हैं, आप समाजवादी पार्टी से हैं, नगर उपाध्यक्ष हैं, प्रभारी भी हैं पश्चिम विधानसभा के लखनऊ का। आपका बहुत बहुत स्वागत है, एक बार जोरदार तालियां हो जाएं। सैयद मोहम्मद तकी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, आप आम आदमी पार्टी से हैं, प्रदेश उपाध्यक्ष हैं और मीडिया प्रभारी भी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है, एक बार जोरदार तालियों के साथ इनका भी स्वागत करिए। तो कार्यक्रम की चर्चा शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले अपने कार्यक्रम की एक परंपरा है जिससे सभी नेताओं को यहाँ अवगत कराएंगे।
दरअसल प्रवचन छोड़कर वचन की बात करेंगे। आज जनता के सामने वचन दीजिएगा कि आप क्या कुछ काम विपक्ष की भूमिका में रहते हुए आपको लगता है कि आप अगर सरकार में आते हैं तो क्या कुछ करेंगे, और जो सत्ता में है वो बताएंगे कि आप क्या कुछ काम अधूरे छूट गए जिनको करने की अभी भी जरूरत है। एक एक कमेंट लेंगे सभी नेताओं से, फिर इसके बाद पब्लिक से अगर कोई भी कुछ बोलना चाहेगा तो आप अपनी बात को रख सकते हैं। सबसे पहले आपसे शुरुआत करेंगे क्योंकि आप यहां पर सत्ता का रथ लेकर घूम रहे हैं। ऐसे में एक वो काम समझाने की कोशिश करिएगा सबसे पहले जो आपको लगता हो कि आप पूरा नहीं कर सके अपने पांच साल के कार्यकाल में, और आपको अगर दोबारा सत्ता मिलती है तो वो काम आप पूरा करने के लिए सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं।
देखिए, जैसा कि आपने सवाल किया मुझसे, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि कोई भी ऐसा काम है जिस क्षेत्र में भाजपा ने, भाजपा की सरकार ने छुआ नहीं है। माननीय योगी जी की सरकार में सभी क्षेत्रों में समुचित विकास की लहर दौड़ रही है और जो भी कार्य हैं वो लगातार पूरे हो रहे हैं और इसमें किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है।
लहर दौड़ रही है, आप कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि महंगाई की लहर दौड़ रही है, लोग कह रहे हैं कि बेरोजगारी की लहर दौड़ रही है, लोग कह रहे हैं बहुत समस्याएं हैं, जो तकनीकी जो जमीनी समस्याएं हैं उनकी लहर दौड़ रही है, वो लहर आपको नजर नहीं आ रही,
महंगाई देखिए, ये एक ग्लोबल मुद्दा है, ये कोई हमारा राष्ट्रीय मुद्दा नहीं है। पूरे विश्व इस पे हम क्या कर सकते हैं, जो जो चल रहा है वो वैसे ही चलेगा,
पर आप कुछ नहीं कर सकते मतलब। ठीक है, अगर दोबारा सरकार आई तो महंगाई परस्पर जा रही, इसी तरीके से बढ़ती रहेगी,
जारी नहीं रहेगी। जैसे वैश्विक स्तर पे महंगाई होगी उसी स्तर पे हिंदुस्तान में भी होगी।
मतलब आपका कोई रोल नहीं है, सरकार का कोई रोल ठीक है।
हमारा क्या रोल है इसमें? कोई रोल नहीं है। जो भी
महंगाई पर मतलब आपका ये पक्ष है कि बीजेपी सरकार का कोई रोल नहीं है, महंगाई जैसी चलती रहेगी वैसे ही बढ़ती रहेगी, बेरोजगारी जैसे बढ़ती जा रही है वैसे ही बढ़ती रहेगी।
बेरोजगारी कहीं भी नहीं है। माननीय योगी जी की सरकार में लगातार बेरोजगारी कम हो रही है। आप आंकड़ा देखिए ना, पिछले पाँच सालों में कितनी रोजगार कितने लोगों को दिए गए हैं।
कितने रोजगार दिए?
अब आंकड़ा तो मेरे पास एग्जैक्ट नहीं है कि कितने लोगों को दिया गया है, लेकिन आप
फिर आप आंकड़ा कैसे बोल रहे हैं उसको, जब आपके पास आंकड़ा ही नहीं है, आप कह रहे हैं कि आंकड़ा देखिए, आपको खुद नहीं पता है तो आप मुझे कैसे दिखाएंगे?
पूर्व में जो आंकड़ा देखिए, आंकड़ा तब तक नहीं बोलना चाहिए जब तक रिटर्न हाथ में ना हो, ठीक है।
तो फिर आप आंकड़े की बात क्यों कर रहे हैं?
आंकड़ा इन द सेंस आप बात को समझिए ना, भावनाओं में क्यों, भावनाओं में नहीं है।
नहीं नहीं, आप आंकड़ों की बात क्यों कर रहे हैं? जब आंकड़ा नहीं है तो फिर आंकड़ों की बात ही क्यों? मतलब हवाई बातें हैं।
तो बेरोजगारी देखिए, हवाई बातें बिल्कुल नहीं है। आप पिछला आंकड़ा लेके देखिए, आप तो पत्रकार हैं।
आप आंकड़ा बताइए,
देखिए, 2017 से सरकार में है हम, उससे पहले की समाजवादी पार्टी की सरकार रही है, उसमें आप तुलना करिए ना बेरोजगारी कितनी घटी है।
मतलब आंकड़ा हम देखें और सत्ता का भांगड़ा आप करेंगे, ये है।
भांगना नहीं है, भांगना नहीं है, आप इनसे पूछिए ना कितना रहा है।
नहीं, मैं इनसे क्यों पूछूंगा, इनसे पूछूंगा, आप बताइए। आंकड़ों की आप बात कर रहे हैं, आप पर ठहरूंगा, थोड़ा समय लूंगा, लेकिन आप आंकड़ों की बात कर रहे हैं, लेकिन खुद आंकड़े नहीं है तो फिर आंकड़ों की बात क्यों कर,
मैंने स्वीकार किया मेरे पास आंकड़ा नहीं है तो मैं नहीं बता सकता।
तो फिर आपने आंकड़े का जिक्र क्यों किया कि आंकड़ा देखिए? तो जनता से भी आप कहेंगे कि आंकड़ा देखिए, हम नहीं, हम नहीं बताएंगे, आप आंकड़ा देखिए।
देखिए, ऐसा है कि आंकड़ा नहीं है, अब उसमें आप बार बार घेरने का प्रयास करेंगे मैं गिरूंगा नहीं, मेरा जवाब वही है,
चलिए ठीक है, बीजेपी के आंकड़ा मैं बता देता हूं छोटा सा। बीजेपी के अठहत्तर फीसदी जो विधायक हैं uttar pradesh में, वो करोड़पति विधायक हैं। ये करोड़पति विधायक अठहत्तर परसेंट क्यों है? या तो विधायक बने इसलिए करोड़पति हैं, करोड़पति हैं इसलिए विधायक बने।
इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा।
कोई टिप्पणी नहीं इस पर, ठीक है। बड़ा बच-बच के खेल रहे हैं, बड़ा सेफली खेल रहे हैं, अच्छी बात है, भली बात है।
आपसे एक सवाल रहेगा, आप देखिए uttar pradesh में दरअसल हकीकत क्या है। uttar pradesh में क्या हो रहा है कि दो विंडो क्रिएट कर दी गई हैं, एक तरफ बीजेपी है तो दूसरी तरफ सपा है। फाइट आप दोनों की मानी जा रही है, बाकी सब तो अलायंस, गठबंधन, इन चीजों में लगे पड़े हैं कि कौन किसके लिए दरवाजा खोल रहा है, कौन किसके लिए दरवाजे बंद कर रहा है। समाजवादी पार्टी से सबसे पहला सवाल तो मेरा यही रहेगा कि इस बार आपको क्यों ऐसा लग रहा है, ये टेम्पो आप क्यों समझ रहे हैं आपका हाई है कि आप बीजेपी को पटखनी देने के बिल्कुल तैयार हैं?
देखिए, मैनिफेस्टो जो लागू होता है वो जनता के पास एक बाइबल, एक कुरान, एक गीता, एक रामायण के रूप में होता है। जनता उसी को समझ के अपना वोट करती है कि ये नेता हमारे लिए कुछ करेगा, उसने अगर वादा किया है तो निभाएगा। और वादे में पूरी तरह से भाजपा फेल हो चुकी है। भाजपा के नेता बैठे हैं। ये शास्त्री नगर में भी अगर विकास हुआ है तो समाजवादी शासन काल में ही हुआ। ये सड़क बनी थी चार इंची मोटी, उसके बाद भाजपा शासन काल में सड़क भी बनने का काम नहीं हुआ। आप देख लीजिए, कोरोना काल हो, उसमें भी पैरासीटामॉल भी नहीं मिली है। और आंकड़े केवल बता रहे हैं कि मैंने इतना किया। जब भी आपदा देश में या विश्व में आई है, सरकारों ने मुफ्त इलाज, मुफ्त दवाई, मुफ्त में अनाज देने का काम किया। कोई अनोखा काम नहीं है। अगर पड़ोसी के घर में किसी के दिक्कत आती है तो हम आप ये नहीं देखते हैं कि हमें क्या दिक्कत है, हम अपना घर का सामान बेच के पड़ोसी का इलाज कराएंगे। ये हिंदुस्तान है।
इन्होंने इलाज कराया तो शाबाशी दे दीजिए, तालियां बजा दीजिए, ठीक है, बढ़िया, इन्होंने इलाज कराया, बढ़िया इलाज कराया।
इलाज सारी सरकारें कराती है, मगर ढिंडोरा नहीं कोई बजाया जाता है।
आपने मैनिफेस्टो का जिक्र किया, आपने वादों का जिक्र किया, आपने कहा उनको निभाने का भी जिक्र किया। आपने कहा कि अगर वादे निभाए जाते हैं तो ये दोबारा सत्ता में आ सकते हैं। इन्होंने वादे निभाए नहीं इसलिए सत्ता में नहीं आए। तो 2017 में आप इसलिए सत्ता में नहीं आए क्योंकि आपने वादे निभाए नहीं, नहीं निभाए।
हमने वादे निभाए, मगर किन्हीं कारणों से जनता को इस तरह लंबावित किया गया कि केवल यादव राज्य कर रहा है। आप चाहे लखनऊ देख लीजिए, चाहे कानपुर देख लीजिए, चाहे उन्नाव देख लीजिए, एक भी यादव कहीं मंत्री रहा हो इतने के बावजूद।
आप नगर उपाध्यक्ष हैं, आप क्या हैं?
मैं ताराचंद यादव नगर उपाध्यक्ष हूँ पार्टी का, मगर आज देख लीजिए यही भाजपा अपने लोगों का किस तरह से उत्पीड़न कर रही है, उसमें खुद ही लोग दुखी हैं, खुद ही परेशान हैं कि उनके विकास के कार्य, उनके कोटे खुद नहीं लग पा रहे हैं। पर इनका कोटा कहाँ चला गया, इनके काम कहाँ चले गए। जो एक रुपए पर्चे में कितना इलाज हुआ करता था बलरामपुर अस्पताल में, कितना विकास सड़कों का हुआ करता था, कितने अस्पताल बनने के काम हुए। आज देख लीजिए कि कहीं भी एक अस्पताल बना, कहीं भी एक मेडिकल कॉलेज बना, कहीं भी आप देख लीजिए कि एक सड़क बनने का काम हुआ, आप पूर्वांचल बनाया और तुलना करते हैं कि हम,
आपने कहा सड़क बनने का कहीं काम हुआ और दूसरे ही शब्दों में आप बोल गए कि पूर्वांचल बनाया।
सुन तो लीजिए पूरी बात को। जैसे इन्होंने कहा काम शुरू कराया माननीय अखिलेश यादव जी ने, और आगरा एक्सप्रेस वे पे आप चल करके देख लीजिए, और पूर्वांचल एक्सप्रेस वे, पूर्वांचल एक्सप्रेस वे में गया तो गाड़ी लहरा रही नागिन की तरह,
समाजवादी की गाड़ी लहराती है कि हर किसी की गाड़ी लहराती है?
सबकी गाड़ी लहरा रही है, आम जनता की गाड़ी लहरा रही है। और महंगाई के कारण सारा बजट फेल हो गया है। युवा युवा इस तरह से तड़फड़ा रहा है।
अच्छा, एक चीज आपसे सवाल करूंगा, अखिलेश यादव कह रहे हैं कि पूर्वांचल एक्सप्रेस दरअसल इनका नहीं है, वो हमारा है, इन्होंने तो फीता काट दिया, आपका है,
हमारा काम है,
आपका काम है और आपकी गाड़ी लहरा रही है।
नहीं सुन तो लीजिए, काम हमारा शुरू किया कराया हुआ है, मगर बीच में सरकार बनी, जब तक के कमीशन नहीं मिला काम चालू नहीं हुआ। और ये कहते हैं इसमें बजट कम लगा है, इसमें घोटाला हुआ है। आने वाले समय में इसकी जांच होगी कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे में कितना बड़ा घोटाला हुआ।
ये जब चुनाव आते हैं तो एक्सप्रेसवे कई महत्वपूर्ण भी हो जाते हैं। एक्सप्रेसवे के नाम पर एक चीज अच्छी है कि एक्सप्रेसवे तीनों महत्वपूर्ण जो राजनीतिक पार्टियां हैं uttar pradesh में, जिन्होंने समय समय पर uttar pradesh में राज किया, उन्होंने आपस में बांट लिया। आपका आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे हो गया, आपका पूर्वांचल हो गया, और बसपा के मेरे साथी है नहीं, उनका यमुना एक्सप्रेसवे हो गया। तो आप तीनों के पास एक एक एक्सप्रेसवे है, इसी को लेकर आपका झंडा जो है वो बुलंद रहता है। आम आदमी पार्टी की बात करूं तो सत्ता में एक पहुंचने का जो रास्ता है वो बहुत दूर है, बहुत लंबा रास्ता है, क्योंकि आप uttar pradesh में अभी इंट्रोडक्टरी फेज में हैं, आए हैं, परिचय दे रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं कि एक बदलाव हो सकता है। यह विकल्प की बात आपने दिल्ली में भी की थी और दिल्ली में लोगों ने आप पर विश्वास किया। आपको लगता है कि uttar pradesh की जनता भी आप पर विश्वास करेगी?
देखिए, uttar pradesh जो है वो दिल्ली से बहुत ही वेल कनेक्टेड सिटी है और आपने एक्सप्रेसवे की बात की, एक्सप्रेसवे की वजह से दिल्ली से लखनऊ से लोग, गोरखपुर से लोग बहुत जल्दी दिल्ली पहुंच जाते हैं। और आपने देखा कोरोना काल के दौरान जब uttar pradesh में लोगों को ऑक्सीजन की कमी बताने पर योगी सरकार जेलों में ठूस रही थी और उनको सही इलाज नहीं दे पा रही थी, बहुत से लोग दिल्ली में इलाज कराने जा रहे थे।
नहीं, दिल्ली में भी यही हालत है। दिल्ली में भी दरवाजों पर लोग दम घोट कर दम घुट रही थी, मर रहे थे लोग दिल्ली में, अस्पतालों के बाहर भी। ये तस्वीरें आपको नहीं दिखी?
दिल्ली में बिल्कुल, दिल्ली में जो कोरोना का असर है पूरे विश्व में हुआ है, पूरे विश्व में लोगों की डेथ हुई है, लेकिन दिल्ली की सरकार ने बहुत ही ज़्यादा वहाँ काम भी किया है और लगातार लड़ी भी। हमारे अरविंद केजरीवाल जी ने लगातार आवाज़ उठाई है ऑक्सीजन के लिए, कोरोना में वैक्सीनेशन के लिए आवाज़ उठाई है। सबसे पहले हमने कहा था कि आपने कोरोना की वैक्सीन बनाने का अधिकार सिर्फ दो कंपनियों को नहीं दिया है, आप टेक ट्रांसफर करके वो वैक्सीनेशन और कंपनी से क्यों नहीं बनवा रहे हैं। उसके बाद कैडिला बनाने लगी, उसके बाद और भी कंपनी बनाने लगी और वैक्सीनेशन लोगों को मिलने लगा। वैक्सीनेशन के लिए हमने हमने उठा, विपक्ष ने आवाज़ उठाई थी, विपक्ष ने उठा, विपक्ष का काम हमने अपना काम किया था, शोर मचाया था।
उसके लिए भी आपने आवाज उठाई थी। मतलब पूरे देश में जो वैक्सीनेशन का काम हुआ है बड़ी तेजी के साथ, उसकी आवाज आपने उठाई थी।
बिल्कुल बिल्कुल, सबसे पहले आवाज़ तेजी के साथ आवाज़ जो है हर मीडिया चैनल पे जाके हमने भी उठाई, प्रवक्ताओं ने उठाई थी और हमारे आदरणीय जो अरविंद केजरीवाल ने उठाई थी। ऑक्सीजन जब वो दिल्ली में ऑक्सीजन सरकार नहीं दे पा रही थी, ऑक्सीजन ट्रेन चला रही थी, ऑक्सीजन की पूर्ति थी, तो हमारे अरविंद केजरीवाल जी ने सिंगापुर से स्पेशल फ्लाइट से टैंकर ऑक्सीजन बनाए थे और लोगों को ऑक्सीजन दी थी। तो हम लोग लोगों को
तो जब वो सिंगापुर से ऑक्सीजन मंगवा सकते थे तो फिर आवाज किस लिए उठा रहे थे?
आवाज उठा रहे ऑक्सीजन दी जाए, क्योंकि सर, केंद्र सरकार ने कहा था कि दिल्ली में ऑक्सीजन के प्लांट लगेंगे, हमने उनको जगह आवंटित कर दी, सारा काम कर दिया, लेकिन सरकार ने सिर्फ एक ऑक्सीजन प्लांट लगाया था और ऑक्सीजन नहीं बताया था। जो जो महामारी प्रबंधन विभाग है दिल्ली सरकार का, उसने केंद्र सरकार को पहले आगाह कर दिया था कि ये कोरोना की दूसरी लहर आने वाली, इसमें इतनी ऑक्सीजन की जरूरत है, इसके लिए हमें ऑक्सीजन प्लांट लगाना चाहिए। लेकिन दिल्ली सरकार ने उनको जमीन आवंटित कर दी कि दिल्ली में सिर्फ एक ही ऑक्सीजन प्लांट लगा और ऑक्सीजन प्लांट नहीं लगा। और ऊपर में योगी सरकार ने जब
ठीक है, यहाँ uttar pradesh की बात करते हैं और मुख्य रूप से स्पेसिफिक रूप से लखनऊ की बात करते हैं और लखनऊ मध्य की बात कर लेते हैं। आम आदमी के पास क्या कुछ है? आप क्यों सोच रहे हैं कि आप अगर सत्ता में आते हैं तो क्या बदलाव कर पाएंगे जो ये पार्टियां नहीं कर पाई?
देखिए, आम आदमी पार्टी का uttar pradesh में जो वोट बैंक है वो आम आदमी है।
आपका वोट बैंक कहाँ है? ये तो लोग कह रहे हैं कि कोई वोट बैंक ही नहीं है।
बिल्कुल, हम क्योंकि हम जातिगत वोट, वोट की बात नहीं करते, इसलिए हमारा वोट बैंक जो है वो आम आदमी है, हर आदमी है। हर वो आदमी जो सस्ती बिजली चाहता है, हर आदमी सस्ती शिक्षा चाहता है, हर आदमी वो चाहता है कि उसके पैसे बचे, उसका स्वास्थ्य सही रहे, उसकी बेरोजगारी कम हो। हर वो आदमी हमारी आम आदमी पार्टी का जो है वो वोटर है और हर आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी का मुख्यमंत्री है। तो हम जो है आम आदमी,
ये आपने कैसे सोच लिया कि हर आदमी आपका वोटर है?
क्योंकि वो हर आदमी जो उसको सस्ती, किसको नहीं है, बीजेपी के लोगों को भी सस्ती बिजली चाहिए। आप पूछे उनसे क्या बीजेपी के लोगों को सस्ती बिजली नहीं चाहिए? जनता से पूछे, जनता भाई साहब बताइए, आपको सस्ती बिजली चाहिए नहीं चाहिए? सस्ता पेट्रोल चाहिए नहीं चाहिए? अच्छा इलाज चाहिए नहीं चाहिए? अच्छी शिक्षा चाहिए चाहिए? देखिए सब
ठीक है, आपको आपको अच्छी शिक्षा चाहिए, सस्ता पेट्रोल चाहिए, सस्ती बिजली चाहिए?
देखिए, उनके
नहीं चाहिए, हाँ या ना? नहीं चाहिए, हाँ या ना?
दो मिनट का
देखिए जलेबी जलेबी बनाने का समय नहीं है, हाँ या ना?
मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ, पहले जो समाजवादी पार्टी के जो नेता बैठे हुए उन्होंने कुछ दो दो तीन महत्वपूर्ण बातें कही जिस पे मैं पहले टिप्पणी अपनी देना चाहूँगा।
नहीं नहीं, मैं उस टिप्पणी पर जरूर आऊंगा, आप उनका जवाब दीजिए। वो कह रहे हैं कि बीजेपी के लोग भी चाहते हैं आपको सस्ता पेट्रोल चाहिए, महंगाई पर का नहीं चाहिए,
मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं चाहिए सस्ता पेट्रोल। मुझे हिंदुत्व हिंदु हिंदुत्व हिंदुत्व हिंदुस्तान का विकास चाहिए।
हिंदुत्व, सस्ता सस्ता पेट्रोल, महंगाई को घटाना, इसमें हिंदुत्व कहां से आ गया?
देखिए ऐसा है ना, आम आदमी पार्टी का हमेशा से लालच देना, सस्ती सस्ती बिजली दे दो, फ्री में बिजली दे दो, फ्री में पानी दे दो,
आप नहीं देंगे, फ्री में नहीं देंगे, आप कम नहीं देंगे।
इसमें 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 देश का देश का विकास नहीं होता। तो इसलिए ये सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए लोग आए हैं, इनका कोई जनाधार नहीं है, फर्जी समय बर्बाद कर रहे हैं। हमें लगता है इनको दिल्ली में ही रहना चाहिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब मैं प्रसपा के साथी पर जरूर आऊंगा, आपके पास जरूर आऊंगा वापस। आप ये बताइएगा कि आप लगातार दबाव बना रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि आप लगातार दबाव बना रहे हैं कि किसी तरीके से सपा आपको अपने में शामिल कर ले, लेकिन वो शामिल नहीं कर रहे हैं। और अगर शामिल नहीं किया तो क्या उन्हीं के वोट काटने का काम करेंगे जैसा आपने पिछली दफा फिरोजाबाद में किया था?
देखिए, हम वोट काटने का काम नहीं करेंगे। हमने पहले भी माननीय जी ने बात भी करी है आदरणीय मुख्यमंत्री जी से, पूर्व मुख्यमंत्री जी से, कि अगर वो हमारा मान सम्मान या हमारा बड़प्पन होने के नाते हमारी बातों को
नहीं, वो सम्मान तो पूरा कर रहे हैं। अभी मैं सपा के अपने नेताजी से पूछूंगा, वो कहेंगे पूरा सम्मान है चाचा का, लेकिन सम्मान है, साथ नहीं है।
अगर साथ नहीं होगा तो हम कैसे सत्ता में आएंगे और कैसे हम लो, अपने लोगों का काम करा पाएंगे और कैसे हम अपनी बातों को कह पाएंगे। बिना सत्ता के आए हम ना वो पार्ट।
मतलब उनके साथ जाएंगे तभी सत्ता में आएंगे, ऐसे आपका कुछ है नहीं।
देखिए, सीटें हमारे पास कम होने के कारण हम छोटे दलों से अपना गठबंधन करके या अपना मान, मान रहे हैं, क्योंकि अभी हमारी पार्टी इतनी विकास नहीं हुआ है या इतनी बड़ी नहीं।
आप छोटे दल अपने आप को मान रहे हैं, मतलब आप अपनी पार्टी को खुद ही कहीं नहीं मानते हैं, ना कहीं आंकते हैं।
नहीं, पार्टी हम मान, नहीं, पार्टी को हम मान,
अगर चाचा के साथ गए तो ही जीवंत है आपकी पार्टी,
नहीं, चाचा नहीं, चाचा का कहने का सिर्फ
मतलब चाचा अगर भतीजे के साथ गए तो ही जीवंत है, वरना कुछ है नहीं आपका।
चाचा का सिर्फ इतना कहना है कि अगर माननीय मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री जी जो हैं, वो अगर हमें अपने पार्टी में जोड़ना चाहते हैं तो हमारा मान सम्मान के तहत जिस तरीके से समाजवादी पार्टी पहले चल रही थी उसी तरीके से अगर समाजवादी पार्टी में अगर हमें दोबारा से ले, लेना चाहेंगे,
आप मेरी बात आप मेरी बात नहीं समझे। वो कह रहे हैं सम्मान तो है, सम्मान तो भरपूर मिल रहा है, जो झोली भर भर के सम्मान दिया जा रहा है, सम्मान है, साथ नहीं ले रहे हैं,
नहीं, सम्मान नहीं मिल रहा है, इसीलिए वो फोन करते हैं तो फोन नहीं उठाया जाता है नेताजी।
तो मतलब नहीं लेना चाहते, आपको अपने साथ नहीं लेना चाहते। आप क्या करेंगे?
देखिए, हम छोटे दलों से, छोटे दलों से गठबंधन करके छोटे
कौन सा दल आपके साथ आ रहा है?
आप दल
निषाद पार्टी कहीं चली गई, ओपी राजभर की पार्टी कहीं चली गई, दूसरी दूसरी पार्टियां इधर उधर जा रही हैं, आम आदमी पार्टी की चर्चा है कि सपा के साथ भी जा सकती है, तो आपके साथ कौन जाएगा?
चुनाव आते
आरएलडी भी सपा के साथ चली गई, आपके साथ कौन आएगा?
चुनाव आते आते पता चल जाएगा किस किस पार्टियों से हम लोग,
आप ये बताइए कौन आपके लिए बची है, कौन सी पार्टी? आप कह रहे हैं छोटे दलों के साथ हम आएंगे, कौन सी पार्टी?
उस समय जो भी दल हमारे साथ रहे, ये आप कह रहे हैं, ये आप कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं।
कोई नहीं बचा, सब दल का गठबंधन हो गया, समय निकल गया, टाइम खत्म।
हम
नहीं नहीं, मुझे बताइए, एक दल का नाम बताइए।
देखिए, हमारा मानना यह है कि हम किसी दल का नाम ना लेकर के हमारे साथ, हमारी विचारधारा के साथ जो हमारा,
आपकी विचारधारा समाजवादी विचारधारा है, समाजवादी विचारधारा समाजवादी पार्टी की है, आप भी समाजवादी हैं, और कौन सी विचारधारा है आपकी?
देखिए, अन्य दल जो होंगे अगर वो हमारी विचारधारा से संतुष्ट होंगे तो हम उनको अपने साथ रख कर,
कौन से दल? वही मैं देखिए, तो अब मैं आपसे थोड़ा समय ले रहा हूं, लेकिन ये बताइएगा कौन से दल, आप मुझे थोड़ा सा क्लैरिटी कर दीजिए, कौन से दल की आप बात कर रहे हैं कि अगर वो दल आएंगे तो हम उनके साथ भी लड़ सकते हैं, कौन से दल?
दल किसी का भी हो सकता है, वो भले ही संगठन हो, छोटे संगठन हो या छोटे आपकी पार्टी हो या आपकी जो अन्य दल, दल जो होंगे, अब वो नाम मैं आकलन नहीं बता सकता आपको। अगर वो दल अगर हमारे
चलिए ठीक है, हवाई बातें हैं, कुछ भी ठीक है, चलिए ठीक है, छोटे छोटे दल होंगे उनके साथ आ जाएंगे, लेकिन देख रहे हैं व्यथा, देख रहे हैं कितना दुख है कि सम्मान नहीं कर रहे, फोन कॉल नहीं उठा रहे आप। चाचा हैं भैया आपके, फोन काहे नहीं उठा रहे उनका?
नहीं, सारी बातें हो रही हैं,
सारी बातें हो रही हैं, सम्मान हो रहा है, मुस्कुरा के बता रहे हैं, लेकिन देख रहे हैं दुख दर्द कितना है, फोन क्यों नहीं उठा रहे हैं?
सारी बातें हो गई, सबको सम्मान के लिए माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने कह दिया है। और भाजपा को उखाड़ फेंकने के लिए कोई भी दल हो, ये तो घर की बात है, कोई भी दल से समझौता करने के लिए
घर की बात है, चाचा का पूरा सम्मान है, बात पूरी हो रही है, लेकिन चाचा को साथ नहीं ले रहे हैं, घबरा रहे हैं कि चाचा आ गए तो पार्टी में कहीं कुछ गड़बड़ ना कर दे।
नहीं, नहीं, कोई गड़बड़ी नहीं, कहीं कुछ नहीं है, सब सामान्य हो गया है। आने वाले समय में वो दिखेगा और हम लोग सत्ता में आने जा रहे हैं। माननीय अखिलेश यादव जी इस प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं और प्रदेश की जनता खुशहाल होगी।
ये मेरी शुभकामनाएं।
ठीक है, लखनऊ इसलिए और ज़रूरी महत्वपूर्ण हो जाता है अपने आप में क्योंकि यहाँ से बड़ी-बड़ी जो घोषणाएं हैं वो लखनऊ की धरती से ही होती हैं और जो सत्ता में आते हैं, काबिज होते हैं, बड़े-बड़े फैसले लिए जाते हैं, वो भी लखनऊ की धरती से ही लिए जाते हैं। आप में से कोई भी सवाल किसी भी वक्त करना चाहेगा तो वो कर सकता है। जी बिल्कुल, कहिए, नाम बताइएगा पहले।
मेरा नाम पंडित संतोष कुमार मिश्रा है। हाँ। मैं भारतीय जनता पार्टी से एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ, बहुत छोटा सा। ये जो कोरोना काल आया है, इसमें लाखों करोड़ों लोग अस्पताल में भर्ती हुए हैं पूरे हिंदुस्तान में। वो अस्पताल क्या सात साल के शासन का शासन काल में आपने बनाया है या पिछली सरकारों ने बनाए हैं? क्योंकि आपने कहा है कि पिछली सरकारों ने कुछ भी नहीं किया है। आप फ्री राशन दे रहे हैं। इसके पहले जो सरकार थी कांग्रेस की, वो दो रुपए किलो में राशन देती थी, दो रुपए किलो में। आपने दो रुपए कम कर दिया है, उसको आपने फ्री में कर दिया है। साढ़े तीन सौ, चार सौ का सिलेंडर आपने हज़ार रुपये में कर दिया और आपने कुछ सिलेंडर गरीबों को फ्री मार दिया। बांट दिया, अच्छी बात है, लेकिन जो साढ़े तीन सौ का ले रहे थे उनको आपने हज़ार का कर दिया है। ऐसा नहीं है क्या हिंदुस्तान में अगर कुछ भी विकास नहीं हुआ था, कुछ भी विकास नहीं हुआ जैसे आपने लोग कह रहे हैं, तो जो भी आप लीज पर दे रहे हैं, जो भी आप बेच रहे हैं, वो किसने बनाया था?
चलिए ठीक है, आपका सवाल मैं समझ गया। इनका कहने का मतलब यह है कि आप कह रहे हैं कि हमने सड़कें बनवाई, लेकिन उस सड़कों पर जो वाहन चलता है उसमें जो पेट्रोल और डीजल डलता है वो बहुत महंगा कर दिया। आप कहते हैं कि हमने उज्ज्वला योजना के तहत हमने सिलेंडर बांटे घर घर, लेकिन वो सिलेंडर में जो गैस पड़ती है वो दरअसल आपने हजार की पार कर दी। तो ये आपने क्या किया?
देखिए, उनका पहले प्रश्न था कोरोना महामारी पे, जो कि एक वैश्विक महामारी है, सभी जानते हैं। और जिस तरीके से केंद्र की मोदी जी की सरकार ने और प्रदेश की योगी जी की सरकार ने और यहाँ के जो प्रदेश अपने मध्य विधानसभा के अगर विधायक जो यशस्वी कानून मंत्री हैं श्री ब्रजेश पाठक जी ने घर घर दवा पहुँचाने का काम किया है और ज़रूरत पड़ने पे सिलेंडर तक उन्होंने घर पे भिजवाया है। तो ये सब निराधार बातें हैं, इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है। और बात इनकी रही विकास की, विकास विकास में क्या चाहते हैं ये बताएं।
विकास में क्या चाहते हैं बता दीजिए, तीन चार पॉइंट बता दीजिए, अभी विकास तुरंत पैदा कर देंगे। हाँ,
मैं अभी विकास आपको बता रहा हूँ। मेरा प्रश्न दो थे, आपने उसका पूरा सुन नहीं पाया, मैं आपसे रिपीट कर रहा हूँ, फिर से रिपीट कर रहा हूँ।
नेता कहाँ पूरा सवाल सुनते हैं भैया, अपने हिसाब से जितना सुना उतना जवाब दे दिया।
क्या पिछली सरकार में दो रुपए का राशन मिल रहा था कि नहीं मिल रहा था जो आपने फ्री किया? दो रुपए का मेरा प्रश्न था, दो रुपए का। कांग्रेस शासनकाल में दो रुपए का राशन गरीबों को पहले भी मिल रहा था, आपने दो रुपए घटा करके फ्री में कर दिया। साढ़े तीन सौ का सिलेंडर मिल रहा था, कुछ लोगों को बांट करके, गरीबों को बांटा, अच्छी बात है, उसकी तारीफ हम लोग करते हैं। जहाँ सिलेंडर नहीं था आपने सिलेंडर पहुँचा दिया, लेकिन साढ़े तीन सौ का सिलेंडर आपने हज़ार का कर दिया। क्या हम लोग हज़ार रुपये सिलेंडर लेकर क्या खुश हैं? बिल्कुल नहीं खुश हैं। जो आपने कहा कोरोना काल में हमने घर घर दवाएं पहुंचाई, सही सरकारें पहुंचाती, यही आपका दायित्व, इसलिए आपको बैठाला गया है। लेकिन आपने कहा पिछली सरकारों ने कोई भी विकास कार्य नहीं किया, तो जो अस्पतालों में हजारों करोड़ों आदमी भर्ती हुए हैं कोरोना काल में, वो अस्पताल किस सरकार ने बनाए? अगर सरकार ने पिछली सरकारों ने विकास नहीं किया है तो अस्पताल कहाँ से आ गए? आपने
मतलब आप ये मान रहे हैं कि कोरोना काल में व्यवस्थाएं ठीक थी, अस्पतालों में लोग भर्ती हुए?
नहीं सब नहीं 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 नहीं, नहीं मैंने कहा पिछली सरकार की, उन्होंने कहा पिछली सरकार ने आज तक कोई काम किया नहीं है। मैं उसका बात कर रहा हूँ।
अच्छा ठीक है, आपने, उन्होंने कहा होगा कि पिछली सरकार ने आज तक कोई काम नहीं किया, इसको लेकर बातचीत थी। इन्होंने एक बात कही, कोरोना काल का बार बार जिक्र किया, इन्होंने कहा कि कोरोना काल के दौरान यहाँ के जो विधायक हैं ब्रजेश पाठक जी, उन्होंने घर घर जाकर दवाइयां बांटी, ऑक्सीजन सिलेंडर्स की जो आपूर्ति थी वो उन्होंने करवाई। ये बात कहाँ तक ठीक है और कहाँ तक ठीक नहीं?
मैं खुद कोरोना से पीड़ित हुआ था, यहाँ तक के कि एक भी दवाई या एक भी सुझाव, केवल वहाँ से पूछा जा रहा था कि आप कैसे हैं, आप क्या हैं, बस केवल फ़ोन आ रहे थे। ये व्यवस्थाएं सरकार की थी जो बिल्कुल फेल। दूसरी बात आप बता दें कि बलरामपुर में चले जाइए, चाहे मेडिकल कॉलेज में चले जाइए, चाहे लोहिया अस्पताल में चले जाइए, ऑक्सीजन प्लांट माननीय मुलायम सिंह यादव जी, माननीय अखिलेश यादव के समय में कार्यकाल में लगे हुए थे और लगे हुए हैं, उन प्लांटों को इन्होंने नहीं लागू करा पाए। और इससे ज़्यादा बड़ी बात मैं क्या कर दूं, कितने बेड आज भी मेडिकल कॉलेज में जो शताब्दी के नाम से बनी हुई बिल्डिंग है ऊपर हैं, वो इस्तेमाल नहीं किए गए, कर ही नहीं पाए, क्योंकि इनको कुछ पता ही नहीं है, केवल चिलम पी लेना और अपना काम करना।
कहिए,
लखीमपुर की घटना जो है हुई है, किसानों ने चढ़ा, किसानों के ऊपर चढ़ा दिया गया, अभी क्या उसकी जांच ही चलती रहेगी?
बोल रहे हैं जांच चल रही है, मैं अब जाऊंगा, यही जवाब होगा कि जांच चल रही है, लेकिन उससे पहले जी बिल्कुल आप नाम बताइएगा फिर सवाल रखिएगा। हाँ
मेरा नाम अपर्णा शुक्ला है, मैं यहीं तिलक नगर की वासी हूँ। और मेरा सवाल शिवम भैया से ये है कि अभी इन्होंने हिंदुत्व की बात करी और साथ में इन्होंने ये कहा कि हमारे माननीय विधायक जी ने घर घर दवाई, तो क्या मुसलमान और सरदारों सिख लोगों का घर छोड़ दिए गए, उनको दवाइयाँ नहीं पहुंचाई आपने? कि आप हिंदुत्व के ये हिंदू मुस्लिम ये जातिवाद पे क्यों इतना अ, मतलब काम करते हैं? मेरा सिर्फ पहला सवाल है।
ठीक है, संप्रदाय विशेष की आप बात क्यों करते हैं, ये सवाल है, इस पर आप जवाब दे दीजिए। आपने हिंदुत्व भी बोला, आपने दवाइयां बांटी ये भी बोला, ऑक्सीजन बांटा ये भी बोला, लेकिन वो कह रही है कि आप हिंदुत्व हिंदुत्व क्यों करते हैं, आप ये धार्मिक बातें क्यों करते हैं, आप ये सांप्रदायिक बातें क्यों करते हैं?
देखिए, अगर हिंदू होने के नाते हिंदुत्व की बात करी जाए तो ये कहीं सांप्रदायिक नहीं है, ठीक है। जैसे मुसलमान अपने आप को बड़े गर्व से कहता है कि मैं मुसलमान हूँ, वैसे हिंदू होने के नाते अगर हम कहते हैं हम हिंदू हैं तो इसमें कोई बुरी की बात नहीं है। दूसरा सवाल आपका था जाति का, यहाँ पे जात की बात नहीं है, यहाँ धर्म की बात है। और इन्होंने दो चीज़ें जोड़ी, एक दवाई और एक हिंदुत्व, ये लेकिन दो अलग अलग विषय थे, मैंने उस पर नहीं बोला। दवाइयों की बात जब यहाँ पे इन्होंने आरोप लगाया तब ये मैंने बात बोली कि घर घर दवाइयाँ पहुँचाई गई हैं, तो एकदम स्पष्ट है, इसमें कहीं कुछ है नहीं, हमें नहीं लगता इसमें कोई सवाल बनता भी है उनका।
घर घर दवाइयां पहुंचाएंगी, वो कह रहे हैं कि आपने हिंदुओं को दवाइयां पहुंचाई, मुसलमानों को दवाइयां पहुंचाई,
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, सबको समान रूप से दवाइयाँ पहुंची है, जिसको जरूरत हुई, जिसको माननीय मंत्री जी को पता चला या प्रशासन को पता चला, उसमें कोई ना धर्म देखा गया ना जाति देखी गई, सभी को जाहिर सी बात है।
मतलब सबका साथ सबका विश्वास। तो यहाँ पर हिंदुओं की बात नहीं करते आप,
यहाँ पे इसमें कोई नहीं है। देखिए, जो बीमार है उसको दवाई मिलने का अधिकार है,
तो हिंदुओं की बात कहाँ करते हैं? आपने रैली और झंडे बैनर लगवाने के लिए हिंदुओं की बात करते हैं, कहाँ पर होती है?
जहाँ पे होती है वो सभी को मालूम है कहाँ हो रही है। कहाँ पे हिंदू हिंदू वो राम मंदिर का निर्माण हो रहा है और वो होगा। समाजवादी पार्टी ने तो आज तक कहा ही नहीं कि हमारी सत्ता आएगी तो हम भव्य श्री राम मंदिर का निर्माण कराएंगे। आज तक इनके नेता ने कभी नहीं कहा मंच में खड़े हुए।
राम मंदिर का निर्माण आप करा रहे हैं, वहां पर आप हिंदुओं की बात कर रहे हैं, वहां पर मुसलमानों की बात नहीं करेंगे, उनके जो धार्मिक स्थल है उनको निर्माण की आप बात नहीं करेंगे, आप यहाँ पर सिर्फ हिंदुओं की करेंगे।
हम करा रहे हैं, होगा जरूर जरूर वो करा रहे हैं तो उसको तो रोकने की बात भी नहीं हो रही है। जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश था उसमें उनको जमीन तो दे दी गई,
मतलब सुप्रीम कोर्ट का आदेश था ना, फिर इसका क्रेडिट आप क्यों ले रहे हैं?
निर्माण तो हम ही करा रहे हैं ना, और क्या।
निर्माण आप करा रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी निर्माण करा रही है। ठीक है, इस पर जवाब आप दीजिएगा। और जवाब से पहले एक और सवाल आप पर है, वो कह रहे हैं कि आप लोग तो गोली चलवाते थे, हम निर्माण करवा रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी श्री राम के नाम पर आई थी और बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि रामचरितमानस में एक चौपाई है कि रघुकुल रीत सदा चलाई, प्राण जाए पर वचन न जाए। कि हमने जो वचन दे दिया उस वचन को हमको निभाना है, मेरे प्राण तक चले जाएं। और राम मंदिर का ही चंदा इस हिंदुस्तान की करोड़ों करोड़ों जनता ने, यहाँ तक कि हमने भी दिया है, जनता ने दिया, उस पर भी गमन हुआ, उस पर भी घोटाला हुआ, बहुत ही शर्मनाक निंदनीय है।
जब आप जब आप ठीक है, आपने कहा कि हमने चंदा दिया राम मंदिर निर्माण के लिए, जब आप कहते थे कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे, आप इन पर यह बात तंज कसते थे, तो आप उसी वक्त से चंदा देते आ रहे हैं।
मैं कहना नहीं, तब से तब भी आस्था थी, आज भी आस्था, आस्था मरते दम तक रहेगी।
नहीं, आप कहते थे कि ये तारीख नहीं बताएंगे, ठीक है, आप तारीख इन्होंने बता दी, अब तो खुश हैं आप।
नहीं, तारीख इसलिए नहीं, तारीख ये इसलिए हम पूछ रहे थे कि ये इसके ठेकेदार थे और सुप्रीम कोर्ट अगर आदेश न देता, वो समंजस्य बना करके दोनों लोगों को, हिंदू और मुसलमान को समंजस्य बना करके दोनों को भूमि बांट करके उससे एक समझौते के तहत, रणनीति के तहत उन्होंने निर्णय लिया। मैं उसके लिए सुप्रीम कोर्ट को धन्यवाद देता हूँ, ना कि मुख्यमंत्री जी को और प्रधानमंत्री जी को,
ठीक है, ये बात ठीक है, ये बात क्लियर करिए। आप जब आप जब तंज कसते थे कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तारीख नहीं ये बताएंगे, तो आप सुप्रीम कोर्ट पर तंज कसते थे।
क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में मामला जब विचाराधीन था, हम लोग कहते थे कि जब जो न्याय,
अच्छा, आप सुप्रीम कोर्ट से कहते थे कि तारीख नहीं बताएंगे, हाँ,
हम इन्हीं लोगों से कहते थे, ये लोग
तो इन लोगों से फिर क्यों कहते थे आप जब ये नहीं बनाने वाले थे?
नहीं, ये कह के आए थे, ये कह के आए थे कि हम जिस दिन आ जाएंगे उस दिन बना देंगे।
इनसे क्या मतलब है? बनवा दिया मंदिर, मंदिर बन रहा है, राम मंदिर निर्माण चल रहा है।
कहाँ बनवा दिया? कहाँ बनवा, बने नहीं रहा। ये सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार बन रहा है, ना कि इनके आदेश के अनुसार, ना वहां पर किसी अन्य के आदेशानुसार। सुप्रीम कोर्ट का आदेश हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने दोनों धर्मों को, दोनों जातियों को सामंजस्य बना करके निर्णय लिया। और साथ ही मैं कहना चाहता हूँ हिंदू धर्म की बात, आज तक अभी तक जितने यूपी के अंदर लोग मारे गए वो हमारे हिंदू भाई थे। हम कह रहे हैं अभी किसानों पर साढ़े सात सौ किसान धरने पर बैठा, आंखें बंद थी प्रधानमंत्री की, वो हमारा अन्नदाता किस तरह से एक साल लगातार बैठा रहा। आज वो कह रहे हैं कि हमसे कुछ गलती हो गई। मैं कहना चाहता हूं आज उनका मंत्री खुला घूम रहा है और उपचुनाव में बुलडोजर भेज करके देश की जनता, प्रदेश की जनता जान रही है कि माननीय अखिलेश यादव जी का उसमें भी वर्चस्व था।
ठीक है, मुख्तार अंसारी के घरों पर बुलडोजर चल रहा है उससे आपको तकलीफ है, या अतीक अहमद के यहाँ बुलडोजर चल रहा है उनसे तकलीफ है, या फिर एटा के जोगेंद्र सिंह यादव के यहाँ बुलडोजर चल रहा है उससे आपको तकलीफ है?
मुख्तार अंसारी नहीं, हमारे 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 चुने हुए प्रतिनिधि, जिला पंचायत सदस्य, बीडीसी सदस्य, प्रधान, किसके घर पर बुलडोजर नहीं, किसके घर पुलिस नहीं गई है।
बुलडोजर से तकलीफ क्या है?
ये ये जो आतंक
आपके सभी नेताओं के घरों पर बुलडोजर चलाए जा रहे हैं,
हाँ हाँ, हमें
क्या ऐसा काम किया था आपने कि बुलडोजर चलाने पड़े?
वोट लेने के लिए कि अगर वोट कहीं अलग डालने आप जाओगे तो आपके घर पे बुलडोजर और आप पे मुकदमा कर दिया जाएगा।
ठीक है, ठीक है,
खरबूजा रंग बदलता है। अगर अच्छी राजनीति हो रही है देश के अंदर, सकारात्मक राजनीति हो रही है, उसको देख के और दल भी वो राजनीति करना चाह रहे हैं, तो जनता का भला हो रहा है तो अच्छी बात है।
अच्छी बात है, ठीक है। आम आदमी पार्टी कह रही है कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, आप रंग बदलने के है कोशिश में कि नहीं?
असल में देखिए ऐसा है ना, आम आदमी पार्टी हो चाहे समाजवादी पार्टी, इन लोग का हमेशा ऐसा रहा है कि हाँ मैं आ रहा हूँ, अभी जो उन्होंने टिप्पणी करी उस पर मैं जवाब दे दूँ, फिर उसके बाद आता हूँ।
प्रसपा का भी ख्याल रखिए।
तो ये लोग क्या है ना कि मुफ्त बिजली दे दो, कभी ये बात नहीं करेंगे रोजगार की, ठीक है, फ्री में दे करके सिर्फ आम जनता जो बेचारी भोली जनता है उसको बेवकूफ़ बनाने का काम करते हैं।
आप महंगा देकर कैसा उसको जागरूक करने का काम कर रहे हैं?
तीन सौ बिजली, तीन सौ यूनिट बिजली देंगे।
नहीं नहीं नहीं, आप रुकिए, आप थोड़ा ठहरिए। आपने कहा कि बिजली मुफ्त देकर, आपने एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट माने नहीं, एक मिनट। आपने कहा कि बिजली मुफ्त देकर ये जनता को बेवकूफ बनाने का काम कर रहे हैं, आप महंगाई बढ़ाकर जनता को कैसे जागरूक करने का काम कर रहे हैं?
देखिए महंगाई ऐसी कोई खास तो बढ़ नहीं रही, ठीक है। कांग्रेस की जब सरकार थी केंद्र में
जितनी बढ़ रही है इतने तो इतने तो नेता मंत्री दे ही देते हैं।
आठ सौ बयासी रुपए का सिलेंडर था, अगर सिलेंडर की बात करी जाए, जहां तक मुझे याद आ रहा, हो सकता है दो चार पाँच।
नहीं नहीं, आप, मैं आपके कहने का मतलब समझ गया कि नेता मंत्री तो इतना अफोर्ड कर ही लेते हैं, जनता का क्या है, वोटर है।
नेता मंत्री की बात नहीं, आम जनता सामने बैठी है ना, आप पूछिए ना, सवाल लीजिए किसको महंगाई लग रही है। दो साल से वैश्विक महामारी,
अभी लाल टोपी वाले किसी से पूछ दूंगा बोल देंगे।
विपक्ष से पूछेंगे वो हमेशा आरोप लगाएगा, उसका काम है,
तो विपक्ष को, विपक्ष को आप कभी लाभान्वित नहीं करेंगे।
वो लाभान्वित हो रहे हैं, वो जानते हैं, उनका हृदय जानता है, लेकिन अब चूंकि राजनीति में है तो कुछ तो बोलना ही है, ठीक है। दो साल से वैश्विक महामारी चल रही है, जिस तरीके से केंद्र और प्रदेश की सरकार ने इसको डील किया है, इनकी सरकार होती छोड़ भाग खड़े होते हैं,
ठीक है, नहीं,
ठीक है। विश्व स्तर, विश्व स्तर पे, विश्व स्तर पे तारीफ हो रही है हिंदुस्तान की, जिस तरीके से हिंदुस्तान
विश्व स्तर पर तारीफ हो रही है हिंदुस्तान की। uttar pradesh के जिले जिले अगर आप घूम कर देखेंगे तो तारीफ नहीं हो रही है, दरअसल तारीफ के बजाय क्रोध के स्वर निकल रहे हैं। आपसे पूछ रही है जनता कि महंगाई इतनी क्यों बढ़ रही है, आपसे पूछ रही है जनता की बेरोजगारी इतनी क्यों बढ़ रही है, आपसे पूछ रही है जनता कि सड़कों पर ये गड्ढे जो है दरअसल इनसे रोजाना किसी की सड़क हादसों में मौत हो रही है, ये सब क्यों हो रहा है। जनता आपसे पूछ रही है कि किसान जो है सात महीने, एक साल लगभग सात महीने से एक साल के लमसम सड़कों पर बैठे रहे, तमाम दिल्ली के बॉर्डर्स पर बैठे रहे, एक साल बाद जब सैकड़ों की मौत हो गई उसके बाद आप कह रहे हैं कि हम माफी मांगते हैं, हम समझाने में काफी नहीं रहे इसलिए माफी मांगकर आज उन कानूनों को वापस ले रहे हैं। जनता आपसे ये पूछ रही है, तारीफ बाद में, जो सवाल है उस पर जवाब दीजिए।
माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने विराट हृदय का परिचय देते हुए,
ये विराट हृदय का परिचय था कि सैकड़ों किसानों की मौत हो गई, एक दिन राजा साहब उठे बोले आज ये कानून तुम पर लागू होता है, फिर उसके बाद जब सैकड़ों लोगों की मौत हो गई तब बोले कि ठीक है क्षमा।
आप मेरी बात सुन, विराट हृदय का परिचय देते हुए देश के किसानों से क्षमा याचना करते हुए उन्होंने ये बिल वापस लिया। और साथ ही उन्होंने ये कहा, आपने शायद ध्यान दिया होगा, उन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी या जब उनका स्टेटमेंट आया था तो उन्होंने कहा था शायद हम कुछ किसानों को समझाने में नाकाम रहे, ठीक है, तो वो उन्होंने खुद स्वीकार किया ना, इस वजह से वापस लिया गया।
साथ ही कुछ वीडियो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे जरा पहले वीडियो देखते हैं क्या कहना चाह रहे हैं आप। हाँ बताइएगा।
क्वेश्चन क्या किया कि रामनगर में पानी भरता था, उसकी समस्या इन्होंने दूर कराई।
हाँ
उन, अगर इन्होंने दूर कराई है तो ये वीडियो देखिए, ये इस बार का है।
पास दिखाइए। हाँ अच्छा, ये आपकी बरसात का वीडियो कहाँ का है ये?
हाँ, ये वही रामनगर का है।
ये दिखाइएगा।
पिछले तीन वर्ष यानी तीन बार से लालजी टंडन, राजनाथ सिंह सांसद रहे और सुरेश श्रीवास्तव जी विधायक रहे। उन्होंने कोई भी क्षेत्र में विकास कार्य नहीं किए।
ठीक है, मतलब अगर आप कहते हैं कि फ्री बिजली देंगे, आप कहते हैं फ्री बिजली दे देंगे तो ठीक है ना, फ्री पानी दे रहे हैं, पानी दे रहे हैं फ्री, बोलिए हाँ।
ऐसा कुछ भी नहीं है, सब निराधार बातें हैं, पूर्ण रूप से।
सब बातें निराधार है, एक एक की बात निराधार है, जो बीजेपी के नेताजी कहेंगे वही बातें सबका आधार है। हाँ बताइए।
मैं एक व्यापारी नेता हूं, मैं पूछना चाहता हूं कि भाजपा जो व्यापारियों की सरकार थी, बहुत लॉलीपॉप दिए थे और व्यापारियों ने पूरा समर्थन देते हुए इनकी सरकार बनवाई थी। आज व्यापार चाहे जीएसटी इन्हीं ने नोटबंदी की हो सेंटर से, चाहे यहाँ पे जीएसटी हम पर लाद दिया हो, या उसके बाद आज व्यापार एकदम चौपट हो गया हो। ऑनलाइन कंपनी का प्यार, जो बाहर की कंपनियां विदेशी आ रही हैं, फिर से उनकी नीतियों के साथ इनका समर्थन है और व्यापारियों के साथ ऐसा व्यापार कर दिया है कि आज बीस बीस प्रतिशत व्यापार नहीं बचा हुआ है।
ठीक है, व्यापारी एक चीज समझाने की कोशिश करेगा, ये आप जीएसटी ने, नोटबंदी ने आपकी कमर तो तोड़ के रख दी पूरे व्यापार की, लेकिन उसके साथ ही जब इनसे बात करते हैं तो कहते हैं कि व्यापारी आज बिल्कुल भयमुक्त घूम रहा है, अपने आराम से व्यापार कर रहा है, कोई रंगदारी नहीं मांगता जैसे पहले की सरकारों में हुआ करता था। इसको लेकर आप क्या कह रहे हैं?
देखिए, वो तो अलग बात है, जब व्यापारी नहीं बचा है तो भयमुक्त क्या खाली घूम रहा है व्यापारी।
अच्छा, व्यापारी नहीं बचा है तो भयमुक्त क्या, ठीक है, व्यापारी नहीं बचा तो भयमुक्त क्या, बिल्कुल आ रहा हूँ जी। आप क्या कह रहे थे, नाम बताइएगा पहले।
धर्मेश सोनकर कहते हैं। तब व्यापारी इंडिया में नहीं बचा है तो आदमी भयमुक्त घूमेगा ही।
ठीक है, व्यापारी नहीं बचा तो भयमुक्त घूमेगा ही। जो वो वही बात है कि जब गैस इतनी महंगी है तो सिलेंडर क्या जलाएं, और जब पेट्रोल इतना महंगा है तो गाड़ी फिर क्या चलाएं। बिल्कुल, क्या कह रहे थे आप, नाम बताइए।
अंशुमान सिंह नाम है मेरा। सवाल, मैं स्टूडेंट हूँ।
क्या करते हैं आप? स्टूडेंट हैं, ठीक है, छात्र हैं आप।
मेरा सवाल पहले आम आदमी से है। उन मेरा कहने का मतलब है, जैसे इन्होंने बताया कि मेरी सरकार आएगी तो हम बिजली फ्री कर देंगे। आप पूछिए दिल्ली की जनसंख्या और यूपी की जनसंख्या का एवरेज, दूसरा लिटरेसी रेट, दिल्ली की जनता कितनी समझदार है, हमारी यूपी की तो कितनी समझदार है हम भी जानते हैं, हम भी यहीं रहते हैं। आप कह रहे हो कि बिजली फ्री कर देंगे, आज यहाँ की जनता जानते क्या करेंगे? ये फ्री करेंगे। आज जिनके घर में दो एसी लगे हैं ना, तो वो सोचते हैं कि हम एक ही एसी में सो जाएं, बिजली महंगी है। नहीं नहीं, अगर जब फ्री करेंगे तब क्या होंगे? जिनके यहाँ पांच लगे वो पांचों ऑन रहेंगी।
नहीं नहीं, वो 300 यूनिट एक सीमा है, एक 300 यूनिट एक, एक सीमा है, एक सीमा है।
तीन सौ यूनिट नहीं, फ्री कर रहे हैं, अभी मैंने सुना ना,
और आपने जो जनसंख्या की, और आपने जो जनसंख्या की बात की उसका दरअसल सीधा मतलब राजस्व से होगा, वो आप सीधे बोल देंगे, ठीक है।
तो राजस्व से होगा तो जाएगा तो जनता का ही पैसा यूपी से।
जनता का अभी भी जा रहा है।
नहीं तो अभी कहाँ से फ्री जा रहा है? अभी तो हम बिल दे रहे हैं ना, हमें तकलीफ होगी क्योंकि हम दो सौ की जलाएंगे, वो जो हजार डेढ़ हजार यूज कर रहा है।
आपको फ्री बिजली नहीं चाहिए, क्या चाहिए?
हमें कुछ नहीं चाहिए फ्री, हमें चीज, हाँ हमें ये चाहिए।
हाँ ठीक है, क्या चाहिए?
हमारा पहले एक दूसरा सवाल सपा से, इन्होंने कहा कि बड़ा गुंडागर्दी चल रही है, 2017 से पहले कुछ नहीं था, गुंडागर्दी बिल्कुल नहीं थी।
अरे छात्र महोदय, अभी हम 2021 में हैं, आने वाले महीने में चुनाव है और पांच साल से जिनको हम देख रहे हैं वो बीजेपी है, तो एक आध सवाल उन पर भी दाग दीजिए।
अभी मैं सीरियल वाइज आ रहा हूँ।
सीरियल वाइज क्रोनोलॉजी समझिए। हाँ ठीक है। हाँ
पहले फिर सपा से इन्होंने कहा कि 2017 के बाद से इतना दंगे हो रहे हैं, सब हो रहे हैं। सीएए का मुद्दा शायद इन्हें याद नहीं है, एक ही दिन दंगा हुआ था, दूसरे दिन से कोई हिला नहीं। ये है योगी सरकार, ठीक है। तीसरा हम आते हैं बीजेपी की तरफ, हालांकि हमें इनसे ज्यादा, हाँ बिल्कुल, हाँ क्योंकि मैं संतुष्ट हूँ ना इसलिए।
हालांकि लग गया,
हाँ हमें हमें रोना नहीं है पेट्रोल महंगा या बिजली महंगी या क्या, हम ठीक है, हम सक्षम है, हम कम खाएंगे खुश रहेंगे।
किंतु परंतु वाली बात है। आप छात्र हैं,
देश
लेकिन वोट मोदी जी को देंगे। बड़ा बड़े दोनों से सोच रहा था कि ये ये चमत्कारी ये चमत्कारी ये चमत्कारी जो व्यक्ति हैं मुझे क्यों नहीं मिल रहे। आज बड़ा चमत्कारी व्यक्ति मिले आप, बड़ी दिलचस्प बात कही। और ये बीजेपी का, ये बीजेपी की बहुत बड़ी उपलब्धि है कि बीजेपी ने कि बीजेपी ने ऐसे इस तरीके से लोगों को बताया है कि लोग कहते हैं कि हम कम खाएंगे, भूखे रह लेंगे, लोग कहते हैं कि हम पेट्रोल नहीं डलाएंगे, लोग कहते हैं हमें मुफ्त कुछ नहीं चाहिए, वोट मोदी जी को देंगे।
अभी आया 107 रुपए पहुंचा था, 94 आया, तब एक भी कोई मीडिया में नहीं आया कि चलो पेट्रोल सस्ता हुआ, कोई एक आदमी बोलने नहीं आया, सिर्फ महंगे में बोलेंगे।
ठीक है ठीक है। आपका ये आपका जो ये आप जैकेट पहने हुए कितने का आया?
और ये साढ़े तीन चार सौ का,
साढ़े तीन चार सौ का आया। इसको मैं अगर आप मेरी दुकान पर आए, मैं कहूँ कि ये सात सौ का है और आप मुझसे घटाते घटाते साढ़े चार सौ पर आ जाए, तो ये सस्ता दिया कि महंगा दिया?
तो ढिंडोरा क्यों पीट रहे हो?
पहले जो रेट बढ़े वो तो बढ़ते चले गए ना, उसके बाद कम किए।
अरे ठीक है ना, कम किए तब किसी की हमदर्दी।
मतलब पूर्णतः संतुष्ट है आप, कुल जमा बात यह है, पूर्णतः संतुष्ट है आप, कुछ भी हो जाए एक महीना भूखे रह लेंगे लेकिन वोट बीजेपी को देकर आएंगे। और बोल रहे हैं हाँ ठीक है। आप बताइए क्या कह रहे हैं, नाम बताइएगा पहले।
सैफ सैफ हमारा <clears throat> सत्ता में बैठे जो है उनसे एक छोटा सा सवाल है, जे नहीं, छोटा ही सवाल वो जवाब देते बस, कि उन्हीं ने जो बताया कि महंगाई अभी अपने चरम सीमा पे शायद नहीं गई उनके हिसाब से, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि महंगाई कब बढ़ेगी?
हाँ ठीक है सर। नहीं छोटा क्यों, बड़ा करिए।
उनके हिसाब से तो अभी नहीं बढ़ी है, तो जब कपड़े आदमी के उतर जाए, गाड़ी छूट जाए, सब छूट जाए, तब महंगाई बढ़ी होएगी। मैं बस इतना पूछना चाहता हूँ उनके हिसाब से कितनी महंगाई होना चाहिए?
नहीं उन्होंने ठीक है, हाँ इनका बड़ा सीधा सवाल था, इसका स्पष्ट जवाब दे दीजिएगा। वो कह रहे हैं कि आपको, उनको ऐसा लग रहा है कि आप जो अभी बता रहे हैं महंगाई को लेकर, वो सोच रहे हैं कि अभी जो स्टैंडर्ड है ना आपका महंगाई का, वहां तक आप पहुंचे नहीं है, तो जब जनता के कपड़े उतर जाएंगे तब आपका स्टैंडर्ड पहुंचेगा महंगाई का।
देखिए, ऐसा तो हमने कुछ कहा ही नहीं कि चरम है कि नहीं है। महंगाई जो है वो वैश्विक महंगाई है, ठीक है। और इस
ठीक है, महंगाई वैश्विक है तो फिर आप सरकार में क्यों है? हाँ
और उसमें जो भी, जैसे अभी एक पेट्रोल पे बारह रुपये या चौदह रुपये जो कम हुआ,
ठीक है, एक एक मिनट, महंगाई वैश्विक है, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं वैश्विक है, सब कुछ तो वैश्विक है, तो जो बाइडन को बुलवा के यहाँ बनवा दे uttar pradesh का मुख्यमंत्री, जो बाइडन को मुख्यमंत्री बना दे।
उस पर कटौती की गई ना, उस पर कटौती तो लगातार सरकार जो है प्रयासरत है कि महंगाई और कैसे कम की जा सकती है। सीधा सी बात है, उसमें कौन सा बात है।
अभी देखिए बैठे थे सामने, संतुष्ट थे कि नहीं? संतुष्ट है कि नहीं?
सीधी बात है, अच्छी बात है, बाकी तो सब हाँ ठीक है, बताइए। हाँ
मैं दो बातें कहना चाहता हूँ।
अब बीजेपी टोपी वाले दिख नहीं रहे इसलिए। हाँ, बताइए।
मैं दो बातें कहना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि जो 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 मिडिल ईस्ट कंट्रीज हैं, जो पेट्रोल पैदा कर रही हैं, क्रूड ऑयल पैदा कर रही हैं, वो हमारे देश को क्रूड ऑयल जो है सस्ते में दे रही हैं, चालीस पैंतालीस रुपये में दे रही हैं, पचास में दे रही हैं, और वही क्रूड ऑयल जब भारत में आता है तो एक सौ दस रुपये मिलता है। मतलब वो जो पेट्रोल बना रही है, निकाल रही है, खोद रही है और यहाँ पहुँचा रही है, तो वो पैंतालीस से पचास में पहुँचा रही है, हमें जो है वो एक सौ दस में मिल रहा है, तो इस सत्तर रुपये हमें मिल रहा है। तो अदानी अंबानी को पैसा कमाया जा रहा है, जनता से पैसा लूटा जा रहा है, और पहले ही इतना पेट्रोल बढ़ा दिया है, उसमें कम करके क्या कोई ऐसा थोड़ी ना किया। आज की डेट में भी अगर सरकार पेट्रोल को जीएसटी के दायरे में ले आती है और पेट्रोल के ऊपर बीस परसेंट भी टैक्स लगाती है, तब भी पेट्रोल साठ या पैंसठ रुपए में जनता को आराम से मिल सकता है पेट्रोल डीजल। लेकिन सरकार देने को तैयार नहीं है, पेट्रोल को आज भी जीएसटी के दायरे में नहीं लेकर आ रही है। दूसरी बात दूसरी बात कोरोना में कोरोना में जब दुनिया में कोरोना फैल रहा था, भारत में कोरोना बाद में आया था, फ्रांस, जर्मनी में, इटली में कोरोना फैल गया था, और सरकार ने, मोदी सरकार ने कोरोना से कुछ सीखा नहीं था। जब कोरोना फैला था मोदी जी नमस्ते ट्रंप कर रहे थे। ये नमस्ते ट्रंप की बहुत भारी कीमत हमारे देश को देनी पड़ी है। साढ़े चार लाख लोगों की जानें चली गई हैं, पूरी गंगा शव वाहिनी हो गई है, हत्या बच गई पूरे दुनिया के अंदर, देश के अंदर। आपने इंटरनेशनल एयरपोर्ट बंद नहीं करे, आपने सही से स्क्रीनिंग नहीं करी।
दो बातें बोलकर कम से कम दस बातें बोल जाते हैं आप।
तो उसी में बात बोली ना मैंने कि अगर सरकार
ठीक है, चलिए ठीक है। आपने कहा कि जब कोरोना आ रहा था तब मोदी जी हेलो ट्रंप कर रहे थे। मैं आपको याद दिला दूं, तब अरविंद केजरीवाल जी भी टीवी पर आए थे और अरविंद केजरीवाल जी ने भी कहा था कि ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, सब कुछ ठीक है। जी आप क्या कह रहे हैं? ठीक है, बताइए, नाम बताइएगा।
मैं मोनीश त्रिवेदी हूँ। हम लोग शास्त्री नगर पार्क में बैठे हैं, जो शास्त्री जी के नाम से बनी है। शास्त्री जी गांधीवादी नेता थे। मैं बीजेपी के जो बैठे हुए हैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि ये देश शास्त्री गांधी जी का है या गोडसे का है? अगर ये गांधी जी का देश है तो कंगना रनावत, जिसने फ्रीडम फाइटर फैमिलियों का दिल तोड़ा, जिसने दुख पहुंचाया, जिसने आज़ादी का मजाक बनाया, उसके ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं हुई? उसको जेड सिक्योरिटी अभी तक क्यों मिली हुई है? उसको गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया?
ठीक है, वो व्यक्ति, वो व्यक्तिगत मसला है, वो बीजेपी के नेता नहीं है, उस पर सवाल जवाब अलग रहेंगे। बिल्कुल आप पर ही आ रहा हूँ। ठीक है, आप क्या कह रहे हैं? हाँ।
मैं दो चीज़ें पूछना चाह रहा था। मैं दो चीज़ें पूछना चाह रहा था। एक समाजवादी पार्टी से प्रश्न था, जैसे उन्होंने कहा कि जो है मंदिर का निर्माण का जो है इशू जो क्लियर हुआ वो हाई सुप्रीम कोर्ट के थ्रू हुआ। तो अगर सुप्रीम कोर्ट ने किया तो गोली चलवाने का आदेश किसने दिया था? क्या सुप्रीम कोर्ट ने दिया था? अखिलेश यादव उन्होंने क्या, क्या मुलायम सिंह यादव ने दिया था। दूसरा, आप आम आदमी पार्टी के जो महोदय बैठे हुए हैं उनसे एक प्रश्न है। अभी कह रहे थे कि यहाँ पे जो है ठोको चल रहा है। जब पिछले वर्ष में दिल्ली में दंगा हुआ था, एक आम आदमी सभा पार्टी के सभासद ने जो दंगे करवाए थे, सत्रह लोगों को घसीट घसीट के अंदर मारा था, उसमें किस क्या, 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 उसकी सहमति थी।
चलिए ठीक है, आपके सवालों पर भी जवाब लूंगा, लेकिन उससे पहले आपने कहा कि कंगना रनावत का जो मुद्दा है दरअसल देश का मुद्दा है, वो देश का मुद्दा नहीं है। कोई भी बड़बोले बयान देता है तो उसको देश के मुद्दों के साथ जोड़ना जरूरी नहीं है। महंगाई देश का मुद्दा है, बेरोजगारी देश का मुद्दा है, ये सब तमाम चीजें बेरोजगारी को अवार्ड इसलिए मिला है क्योंकि अवार्ड इसलिए मिला है, अवार्ड अवार्ड इसलिए मिला है क्योंकि वो अभिनेत्री भी है, अवार्ड इसलिए मिला है क्योंकि वो अभिनेत्री भी है।
आम जन, आम जनमानस ने नहीं कहा है, उनको अवार्ड मिला हुआ है, उनको सुरक्षा मिली हुई है, वो प्रवक्ता बनी हुई है भाजपा की और जा करके जा करके बयान दे रही लगातार। और भी मैं कह रहा हूँ जैसे सीए सीए के बारे में, एनआरसी के बारे में बच्चे ने बताया, मैं कहना चाहता हूँ कि वो भी मुद्दा भाजपा गलत मुद्दा लेकर के आई, देश की जनता उतर पड़ी थी। और जब बांग्लादेश के अंदर उसकी गणना की गई तो हिंदू लोग ही उसके अंदर आ रहे थे कि उन्हीं का ही कुछ बना हुआ नहीं था।
एक, एक हमारे साथी ने एक सवाल किया,
चौदह लाख हिंदू बांग्लादेश के अंदर निकल करके आए थे जिनका कोई वीजा कोई पासपोर्ट कुछ नहीं बना हुआ था, तब ये भाजपा पिछड़ के गई। मैं कहना चाह रहा चाह रहा हूँ, अटल बिहारी वाजपेयी जी धर्म विधेयक बिल लेकर के आए थे मंदिर मस्जिद पर लड़ाने के लिए। जब उन्होंने देखा कि मंदिर के ही कागज नहीं बने हुए हैं, तब उन्होंने बिल वापस लिया।
ठीक है ठीक है ठीक है, एक हमारे ठीक है
ये हमेशा ये हिंदू और मुसलमान की बात करते हैं।
करते रहे, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल मैं आ रहा हूं, बस हो गई बात, हो गई बात,
अभी बात आई हमने गोली चलवाई।
प्रधानमंत्री माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी लाहौर बस चलाते हैं, उनकी तारीफ होती है, अच्छी बात है, करना चाहिए। भारत के उप प्रधानमंत्री माननीय लाल कृष्ण आडवाणी जिन्ना के मजार पर जा करके चादर चढ़ा करके उनको प्रणाम करते हैं, अच्छी बात है, करनी चाहिए। और माननीय देश के प्रधानमंत्री अटल ये, ये माननीय मोदी जी आप जाते हैं और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की माँ को साल चढ़ा करके उनको प्रणाम करते हैं, अच्छी बात है। अगर कोई दूसरा व्यक्ति पूछ लेता है, पाकिस्तान की अच्छी चीज़ बता देता है, उस पर देशद्रोही का मुकदमा क्यों लग जाता है?
ठीक है, तो आप भी जाए,
आप करें, आप करें अच्छी बात है। दूसरा अगर कोई पाकिस्तान की वाहवाही कर देता है या कुछ कर देता है, मैच में अगर कोई पाकिस्तान जीत जाता है, छक्के मार देता है, तो उसका मुकदमा आप ठोक देते हैं, आप जा करके उनके माँ के पैर छू लेते हैं, उनके आप बस चला देते हैं, उनके मजार पर जा करके आप माथा टेक लेते हैं, तो आप सही करते हैं। लेकिन अगर कोई दूसरा मैच देख रहा हो उस पर आप मुकदमा चला देते हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं आप?
आप किस पार्टी को पसंद करते हैं?
जो देश हित में काम करें,
ठीक है, देश हित में कौन काम कर रहा है?
जो पिछली सरकारें रही हैं, पिछली भारत सरकार की मैं बात कर रहा हूँ, हमारे हिसाब से सारी जो भी रही हैं, चाहे चौधरी चाहे चौधरी चरण सिंह रहे हों, चाहे बीपी सिंह साहब रहे हों, चाहे राजीव गांधी साहब रहे हों, चाहे इंदिरा गांधी जी रही हों, प्रदेश मेरे हिसाब से तो अखिलेश यादव इससे बढ़िया कोई किसी।
समाजवादी पार्टी, ठीक है, कौन सी? समाजवादी पार्टी नहीं नहीं, प्रदेश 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 में प्रदेश में प्रदेश में प्रदेश में प्रदेश में, ठीक है, सपा के ही आप, मैं पहले, ठीक है, सपा से हैं आप। ये बताइए कि अगर देश में अगर पाकिस्तान की जीत होती है और ऐसे में हमारे देश में अगर पटाखे छूटते हैं तो वो ठीक है, अच्छी बात है।
अगर भारत का वर्तमान का उप प्रधानमंत्री मजार पे जाकर के, मेरा मेरा प्रधानमंत्री उप प्रधानमंत्री थे वर्तमान में, भारत सरकार के व्यक्तिगत रूप में नहीं गए थे, भारत सरकार के उस वर्तमान में उप प्रधानमंत्री थे, वो मजार पे जाके माथा टेकते कि बीजेपी के कार।
नहीं नहीं, अब वो अच्छी बात, सवाल का जवाब ठीक है, वो कहेंगे कि एयर स्ट्राइक भी तो करवाई, सर्जिकल स्ट्राइक भी तो करवाई, पाकिस्तान में इन्हीं की सरकार में हुई है।
आखिरी दस दस कमेंट लेंगे, इसके बाद कार्यक्रम को समाप्त करेंगे। ठीक है, आप क्या कहना चाह रहे थे?
मैं मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि जो बात आई कि देश किसका है, मैं कहूँगा कि गांधी का देश था, गांधी का है और गांधी का ही रहेगा।
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती।
मेरा बस एक बात कहना है, सारी पार्टियों से सवाल है, बिना व्यापारी विचारधारा, बिना व्यापारियों के लिए कोई मैनिफेस्टो लाए हुए क्या ये सत्ता में आ जाएंगे?
ठीक है, हाँ
सिर्फ किसान की बात करते हैं, महंगाई की बात करते हैं, व्यापारी जैसे हिंदुस्तान में है ही नहीं। कोई भी पार्टी, मुझे सारी पार्टियां जवाब दें, वे व्यापारियों के लिए क्या करने जा रहे हैं?
ठीक है, व्यापारियों के लिए क्या करने जा रही है इस पर सवाल लूंगा सभी से। ठीक है, आप क्या कहना चाह रहे हैं?
और एक सभी पार्टियों से मेरा ये भी रहेगा कि जब किसी की भी सरकार बनती है भविष्य में, तो वो जो डेटा आप निकालते हैं ना बाद में कि इतने करोड़ लोन बांट दिए, एक्चुअल मैनिफेस्टो क्या होना चाहिए उसका, कितने दिन में वो प्रोग्रेस होनी चाहिए, या
ठीक है, बिल्कुल। यहाँ पर दरअसल छात्र के लिहाज से आपको बता देता हूं कि परीक्षाएं 2017 में होकर रखी हैं, लेकिन भर्ती आज तक नहीं हुई। तो इसको एक समय के दायरे में बांधिए कि जब परीक्षा हो तो 18 महीने के अंदर भर्ती भी हो। ठीक है, कुछ कहना चाह रहे थे?
जी नहीं।
बिल्कुल नहीं कहना चाह रहे थे। ठीक है, और कोई कुछ कहना चाहता हो तो कह सकता है। इसके साथ ही आखिरी कमेंट है, इसके बाद नेताओं के पास सीधे जाएंगे। ठीक है, क्या कहना चाह रही थी आप? नाम बताइएगा पहले।
हाँ, मैं संगीता त्रिवेदी। मैं ये कहती हूँ, ये ना ये जिन्ना का देश है और ना ये गोडसे का देश है, ये हमारे राम का देश है।
जी, क्या कह रहे
और सपा अ, समाज हमारे बीजेपी, जब बीजेपी की सरकार आती है तभी क्यों राम मंदिर उठता है? सपा समाज उसमें पार्टी में जब सपा की सरकार आती है तब क्यों नहीं उठता है? ये।
ये मुद्दा दरअसल इनके घोषणा पत्र में भी था कि राम मंदिर आएंगे तो बनवाएंगे। उससे पहले जो मेरे साथी का सवाल था उस पर कह देते हैं, व्यापारी को लेकर आप क्यों नहीं बात करते? किसानों की बात कर जाते हैं, महिलाओं की बात कर जाते हैं, सबकी बात कर जाते हैं, मुस्लिमों की बात कर जाते हैं, हिंदुओं की बात कर जाते हैं, लेकिन व्यापारी वर्ग की बात क्यों नहीं होती?
ठीक है, मैं उसका उत्तर दूंगा। पहले भाई के जरा जवाब का, उसका प्रश्न का उत्तर दे दूं कि इन्होंने कहा कि क्रिकेट में जब पाकिस्तान जीतता है और हिंदुस्तान हारता है तो पटाखे लगाने में देशद्रोह लगता है। अरे निश्चित तौर पे लगेगा, आप दगाएंगे आपके ऊपर भी लगेगा। आप सच्चे हिंदुस्तानी है ही नहीं, जिस देश का नमक खा रहे हैं और दूसरे विरोधी देश, वो वो दूसरा विषय है, दोनों को अलग मत जोड़, अलग विषय है। आप
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अगर उन्होंने वहां पर माथा टेका, पैर छुए तो आप पटाखे फोड़ेंगे?
क्या माफी मांगा उन्होंने? क्या माफी मांगा?
आप पटाखे फोड़ेंगे?
क्या बीजेपी वाले ने माफी मांगा?
वो डिप्लोमेटिक टर्म्स है, उसमें मैं नहीं जाऊंगा, बड़ी लंबी बहस हो जाएगी।
माफी नहीं मांगा। सुनिए, बात नहीं है, सुनिए, सुनिए पहले बात।
पटाखे फोड़ना किसी भी लिहाज से जायज नहीं है। ठीक है, आप बताइए, उनका जवाब दीजिए।
किसका
उन्होंने जो कहा कि व्यापारी वर्ग की आप कब सुनेंगे?
व्यापारी इस समय प्रदेश के अंदर अपने आप को सबसे ज्यादा सुरक्षित महसूस कर रहा है।
सुरक्षित कहा? वो कह रहे हैं व्यापार चौपट है, कुछ है ही नहीं, कोई सुरक्षित का क्या करें? क्या तंबूरा ले क्या चाटे चूमे?
कुछ सारा व्यापार पटरी पे आ चुका है,
आप ये बताइए, जब वो कह रहे हैं, जब सुनिए सुनिए सुनिए, आप समझे नहीं, वो कह रहे हैं कि व्यापारी नहीं बचा, सुरक्षा काहे बात की दे रहे हैं? काहे बात की सुरक्षा? इस सुरक्षा का क्या करें? चाटे चूमे या बिछा के सो जाए, सुरक्षा का करें क्या?
कौन कह रहा है कि व्यापारी खत्म हो गया? ये एक उदाहरण हमें दे दे, कौन व्यापारी खत्म हो गया? सिर्फ
ठीक है, एक उदाहरण, सामने व्यापारी बैठा है, वही उसका कह रहा है व्यापार चौपट हो गया, एक उदाहरण हो गया। चलिए आप बताइए।
कौन सा उदाहरण दिया?
आपने कहा कि सिर्फ एक व्यापारी दिखाइए जिसका व्यापार चौपट हो गया, मैंने सामने दिखा दिया, वो कह रहा है मेरा व्यापार चौपट हो गया। अब बताइए।
ठीक है, हाँ बताइए।
हाँ देखिए, व्यापार पूर्ण रूप से चल रहा है, कोरोना महामारी की बात मत करिए, ठीक है। इसमें और क्या टिप्पणी दे सकते हैं।
ठीक है, व्यापारी व्यापार वो व्यापार पूर्ण रूप से चल रहा है, ठीक है, क्या कह रहे हैं?
मैं व्यापारी भाई से कहना चाहूँगा कि इन्होंने प्रश्न उठाया, बहुत अच्छा प्रश्न। मैं इनको बताना चाहूँगा, धारा तीन बटे सात जिसको घुमा के व्यापारी कहता था तीन सौ सात, उस धारा को अगर किसी ने खत्म करने का काम किया तो माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने।
हाँ
इसीलिए 2012 में सरकार बनी।
फिर उसके बाद में माननीय नेताजी ने चुंगी समाप्त करने का काम किया और व्यापारियों
अखिलेश यादव ने क्या किया, क्या करेंगे ये बताइए।
व्यापारियों की जो भी डिमांड हो, मैं कह रहा हूं, मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पास आप लेटर भिजवा दीजिए, जो जो समस्याएं हो वो दूर करने का काम राष्ट्रीय अध्यक्ष जी उसमें मैनिफेस्टो में भी लाने का काम करेंगे, क्योंकि इससे पहले जो भी व्यापारी नेता रहे हों उन्होंने जो जो मांगे मांगी थी किया गया।
एक मिनट, ये सवाल लेना जरूरी है, क्या कह रहे थे आप? हाँ
देखिए, मैं कह रहा हूं कि 2012 से पहले मुलायम सिंह ने जो भी किया था व्यापारियों ने उसका पूरा समर्थन दिया और अखिलेश यादव की सरकार में पूरी तरह व्यापारी साथ था, लेकिन नहीं किया तो आज सपा सत्ता से चले गए। अब बताएं, सारी पार्टियां बताएं कि क्या क्या बीजेपी ने नहीं किया। अब हम जरूरी नहीं है कि सपा के साथ जाएंगे, हम व्यापारी उसके साथ जाएंगे जो व्यापारी वर्ग की बात करेगा, भले कोई।
आपके पास क्या कुछ है, आपके पास क्या कुछ है? और ये बड़ा जरूरी है, अहम है, क्योंकि व्यापारी वर्ग एक बड़ा वर्ग है, ऐसे में उनके लिए। हाँ
देखिए, व्यापारी का जो भी मैनिफेस्टो हो, जो भी हो दिक्कत, वो मिले
नहीं, अभी नहीं है।
हमारे पास। जब आपकी जानकारी में, आप जानकारी में हो कि मुझे दर्द क्या है, आपको दिक्कतें क्या है,
ठीक है, नेताजी अटक रहे हैं, भटक रहे हैं, ठीक है, आप पर आ जाते हैं, ठीक है, बिल्कुल आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, नाराज नहीं, नाराज नहीं, नाराज नहीं, बिल्कुल नाराज। हाँ जवाब।
मेरा सवाल पूरा नहीं हुआ। <clears throat> जवाब ये है <clears throat> कि माननीय <clears throat> प्रधानमंत्री जी जब जीएसटी लेकर के आए हैं तो हम कह रहे हैं देश और प्रदेश का व्यापारी हमको बता दे कि जीएसटी की परिभाषा अभी वो पढ़ पाया और बढ़ पाया कि नहीं, कहाँ पे लागू है क्या, क्योंकि उन्होंने
अरे आरोप नहीं, ब्लूप्रिंट आप बताइए, आप क्या करने वाले हैं?
एक एक मुद्दा भाई लाने वाले वो सरकार अभी भाजपा की चल रही, मैं क्या कह दूं, मैं क्या वादा कर लूंगा, मेरी सरकार बनेगी, जीएसटी हो, आप मैनिफेस्टो बना करके दीजिए कि आपको ये, ये दिक्कत।
आप बनाकर दीजिए, नेताजी के पास अभी कुछ है नहीं फिलहाल, ठीक है। आप बताइए व्यापारियों के लिए क्या है, और लास्ट लास्ट कमेंट है तो ये बताइएगा, आपके पास लखनऊ मध्य में यहाँ जनता के लिए पिटारे में आपके पास क्या कुछ है? अगर आपकी सरकार आती है तो क्या मूलचूल सुधार जो है आप समझते हैं उसको आप करवाएंगे यहाँ पर?
देखिए, आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के अंदर जो है, जो बिजनेसमैन है, जो भी वहाँ पे कारोबारी हैं, उनके साथ आम आदमी पार्टी के हमारे केजरीवाल जी ने मीटिंग करी और जो जो उनको समस्या थी टैक्स के अंदर, टैक्स को कलेक्शन को लेके, उसको उन्होंने समाधान निकाला है। इंस्पेक्टर राज को कम किया है, टैक्स कलेक्शन को, टैक्स को सबमिट करना आसान करा है, इसलिए वहाँ पे दिल्ली के अंदर टैक्स कलेक्शन जो है काफ़ी बढ़ गया है और व्यापारी अपनी इच्छा के अनुसार, अपने जो सहूलियत के अनुसार वहाँ पर टैक्स जमा कर रहे हैं और उसमें बहुत सारी रियायतें दी गई जिससे टैक्स कलेक्शन वहाँ बढ़ गया है।
तो आज की डेट में क्या है, uttar pradesh के अंदर क्लियरिटी नहीं है व्यापारियों को कि भाई हम जो टैक्स जमा कर रहे हैं उसके बाद कुछ दूसरा सवाल तो हमें पर नहीं उठेगा या कोई दोबारा इंस्पेक्टर तो नहीं आ जाएगा परेशान करने के लिए और हमारा दोबारा तो शोषण नहीं होगा। वो आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में ख़त्म कर दिया और लगातार हम दिल्ली में व्यापारियों के साथ बैठक करते हैं, उनकी काउंसिल मेंबर हैं, वो उनको हम सजेस्ट देते हैं, उसके हिसाब से हम उसका काम करते हैं। दूसरी बात, हमने पंजाब में भी पंजाब में भी परसों जो है अरविंद केजरीवाल जी ने व्यापारियों के साथ बैठक करी है, उनसे कहा कि आप अपनी समस्याएं लेके आइए और समाधान भी आप लेके आइए। आप बताइए उसका समाधान कैसे, कई बार कई बार जहाँ समस्या आती है वहाँ समाधान भी अच्छे आते हैं, सुझाव भी लेके आते हैं, तो जो उनके समाधान निकले उसको हमने इम्प्लीमेंट किया। तो हम लोग लोगों को यहाँ सुनने के लिए बैठे हैं, हम यहाँ अपनी बात नहीं सुन, हम मन की बात करने नहीं आए, हम यहाँ सबकी बात करने आए। तो सबको बोलने का मौका देंगे, खुद कम बोलेंगे और लोगों से ही समाधान मांग के जनता हमारी।
बड़ी अच्छी बात की आपने, ये कह रहे हैं कि यही मॉडल को हम uttar pradesh में भी लागू करेंगे। इसके अलावा अब जो आखिरी कमेंट है वो ये पूछ रहा हूं मैं आपसे कि लखनऊ मध्य के लिए आपके पास आम आदमी पार्टी की अगर सरकार आती है तो आपके पास पिटारे में क्या कुछ है? आपको क्या कुछ लगता है कि यहाँ पर यह बदलाव होना दरअसल बहुत ज्यादा जरूरी है जो बाकी पार्टियों के बस की नहीं?
देखिए, तुमको जो हो पसंद वही काम करेंगे, तुम कहोगे जो वो हम करेंगे। हम यहाँ जनता के लिए काम करना है, अपनी मनमानी थोड़ी करना है। जनता हमसे कहे कि भाई हमें परेशानियां हैं, हमें ये दिक्कतें हैं, हम उसको समाधान करेंगे, सोल्यूशन निकालेंगे। जनता को हमारा मकसद क्या है कि जो लोकतांत्रिक व्यवस्था उसके अंदर जनता की भागीदारी को बढ़ाना है। अब जनता को एक हाशिए पर रख दिया गया है कि हम आएंगे, चुनाव लड़ेंगे, जब हमारी सरकार बन जाएगी तो हम राजा हो जाएंगे, अब जनता हमारे पीछे भागेगी। हम ये नहीं करने आए हैं, हम जनता की भागीदारी को लोकतंत्र में बढ़ाने आए हैं, वो हम बढ़ाएंगे। ये हमें दिल्ली में किया है, जैसे यहाँ पार्क में आप मीटिंग कर रहे हैं, दिल्ली में वहाँ पे जो सभासद होते हैं वो अपना बजट जनता के पास लेके जाते हैं। पार्कों में ऐसी ही मीटिंग होती है, जो जनता कहती है वो होता है। जनता कहती है नाली बने, नाली बनती है। जनता कहती है हम विवाह घर बना जाते हैं, विवाह घर बनता है। जनता कहती है मोहल्ला क्लिनिक बनना चाहिए। ये मोहल्ला क्लिनिक का आइडिया कहाँ से आया? जनता के बीच से तो आया है ना।
लोग कह रहे हैं मोहल्ला क्लिनिक पर तो अब गाय वहां पर कचरा खा रही है, ये सब हो रहा है वहां।
देखिए, जो गाय देखना चाहते हैं उनको गाय दिखाई देगी, जो आदमी देखना चाहते हैं उनको आदमी दिखाई देगा। अब आपके अंदर क्या है, आप क्या देखना चाहते हैं, कई बार आदमी को बाहर वही दिखाई देता है।
लोकतंत्र के लिहाज से नेताजी ने बड़ी अच्छी बात की, एक बार जोरदार तालियां हो जाए, बड़ी अच्छी खूबसूरत बातें करी। ठीक है, समाजवादी पार्टी के पास लखनऊ मध्य के लिए क्या कुछ है, क्या कुछ आप सोचते हैं कि जो आपने विकास कराया था, आप बोले कि विकास तो बहुत हुआ 2017 तक, तो 2017 में विकास की जो बयार थी वहां पर जो दीवार खड़ी कर दी बीजेपी ने, उस दीवार को तोड़कर आप क्या कुछ कराने जा रहे हैं?
जो भी काम किया माननीय ने अखिलेश यादव जी ने, और आने वाले समय में जनता जान गई है कि हमको छला गया है। जनता ही निर्णय देगी। इस लोकतंत्र में जनता जनार्दन ये भगवान है, वही मतदाता है। उसके मन में आ गया है कि अब आने वाले समय में मध्य विधानसभा क्षेत्र क्या पूरे लखनऊ में समाजवादी पार्टी को जिताने जा रही है और माननीय अखिलेश यादव जी का विकास और विजन दोनों ही जीतेंगे, क्योंकि उन्होंने जो काम कर दिखाया, चाहे वो पारा का पुल हो, चाहे वो अंडरपास बना हो पारा का, चाहे आप देख लीजिए गोमती रिवर फ्रंट जैसे कि तैसे रुका पड़ा है, और ऐतिहासिक काम जो लखनऊ में हुए, चाहे वो मेडिकल कॉलेज का विकास हुआ हो, चाहे वो बलरामपुर का विकास हुआ हो, चाहे वो वेदांता आए हो, चाहे आपका स्टेडियम बनाने का काम, जो खूबसूरती लखनऊ में लाने का काम माननीय अखिलेश यादव जी ने किया है, उस खूबसूरती को नौ सीटें लखनऊ की जनता जिताने जा रही आने वाले समय में।
फिर आप वही विकास जो है, विकास की जो झड़ी है दोबारा से लड़ाएंगे, जिसको आपने दरअसल फुलझड़ी बना दिया है आजकल। ये बताइए आपके पास लखनऊ विधान मध्य के लिए क्या कुछ है? अगर आपकी सरकार दोबारा बनती है, आप क्या सोचते हैं कि ये काम जो है कहीं ना कहीं नाइन्टी परसेंट कंप्लीट हो गया था, सेवेंटी परसेंट हो गया था, बाकी जो बचा कुचा है उसको दोबारा करना है?
देखिए, लखनऊ मध्य विधानसभा की अगर बात करी जाए तो जो अपने विधानसभा विधायक हैं श्री ब्रजेश पाठक जी, वो सदैव जनता के बीच में रहते हैं, लगातार बने हुए हैं। इनके तो नेता थे रविदास मेहरोत्रा जी, पाँच साल रहे विधायक, मंत्री भी हुए, कभी नजर ही नहीं आए जनता के बीच में।
एक मिनट सुन लीजिएगा कि नेताजी क्या कह रहे हैं, आपके लिए बता रहे हैं कि क्या कुछ करवाएंगे।
हम लोग तो चेहरा देखने को तरस गए थे कि इनके विधायक आएंगे, हम लोग से कुछ पूछेंगे, कभी नजर नहीं आए।
आपके पास क्या, आप अपना बताइए, दूसरों का नहीं।
हमारे पास जनता की जितनी भी समस्याएं आती हैं वो लगातार माननीय विधायक जी दूर कर रहे हैं और जो आगे जनता समस्या बताएंगी, जो रह गई होंगी, वो भी पूर्ण रूप से खत्म करेंगे।
अब आप जब कह रहे हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन लोग आपसे पूछ रहे हैं कि टेट की परीक्षा दरअसल आप वो तक तो करवा नहीं पाए, पेपर लीक हो गया और परीक्षा रद्द हो गई। कल पूरी रात जमीन पर, प्लेटफॉर्म्स पर छात्र पड़े रहे, जो परीक्षार्थी आए थे वो सड़कों पर सोते रहे और अगले दिन पता लग रहा है कि आप परीक्षा कराने में असफल रह गए। आप परीक्षा तक तो करवा नहीं पा रहे, बाकी क्या करवाएंगे?
मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि वो वापस बस से वापस जाएंगे, टिकट नहीं पड़ेगा, बस वाले मान नहीं रहे टिकट नहीं।
देखिए, इसमें जो भी जिम्मेदार होगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। प्रशासन इस पे काम कर रहा है, जल्दी आप सबके बीच में उसका जो है परिणाम वही हो ही सकता है।
कार्रवाई तो हर चीज पर हो सकती है, जांच तो हर चीज पर हो सकती है, मतलब होता रहेगा ये।
जांच तो होती है, जांच कम से कम होती तो है, लीपा पोती तो नहीं होती।
एक परीक्षा करवाने में आप सक्षम नहीं है, आप रोजगार देने में तो सक्षम नहीं, साथ ही साथ परीक्षा करवाने में भी सक्षम नहीं।
नहीं होती है, क्यों नहीं होती हैं? ये एक आधे उदाहरण ऐसे आ जाते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी।
एक आधा उदाहरण ऐसा आ जाता है, बिल्कुल आप पर अब आऊंगा, ठीक है, हाँ ठीक है, आप क्या कहना चाह रहे थे? अगर प्रसपा, प्रसपा को लेकर दरअसल सवाल जो है वो दोमुखी सवाल हो जाता है। पहला सवाल यह है कि अगर आप समाजवादी पार्टी के साथ जाते हैं तो आप लखनऊ के लिए, पूरे लखनऊ की चलिए मैं बात कर लेता हूं, लखनऊ मध्य और लखनऊ के लिए आप अगर समाजवादी पार्टी के साथ जाते हैं तो क्या देंगे?
देखिए, मुख्यमंत्री माननीय अखिलेश यादव जी बनेंगे और अगर हम उनके साथ हैं तो निश्चित है कि उनकी सीट 2022 में विजयी होगी और वो अब मुख्यमंत्री बनेंगे और जो उनके निर्देश होंगे हम लोग उनका सहयोग और जनता का भी सहयोग लेकर के हम उनकी समस्याओं को जल्द से जल्द निवारण करेंगे। विकास पे पद है और प्र-, प्रदेश अपना विकास की प्रगति पे रहेगा माननीय जी के आदेशानुसार।
ठीक है, माननीय के आदेशानुसार आप वो सब काम करेंगे। अगर वो आपको साथ नहीं लेते हैं तो फिर आप क्या कुछ करेंगे? अरे रुकिए मत, रुकिए मत, ठहरिए मत, बताइए।
जनता की सुरक्षा, जनता जो विकास चाह रही है जैसे कि चिकित्सा, शिक्षा, इन सब चीज़ों को कम देखते हुए, कम दायरे में देखते हुए जो संभव हो सकता है वो रेट और, अ, देते हुए हम जनता को संतुष्ट रखेंगे। कोई असुविधा है, कोई जिस तरह की परेशानियां आज आम जनता को हो रही है, शायद पिछली सरकार में
आप जो गिना रहे हैं आप वो देंगे कैसे? क्योंकि जो पहला कमेंट कार्यक्रम जो शुरू हुआ था तब मैंने आपसे लिया था, तब आपने कहा था कि अगर सपा के साथ चुनाव नहीं लड़े आप तो ना तो आप जीतेंगे ना वो जीतेंगे।
जब हम नहीं जीतेंगे तब हम कैसे जनता को उसकी
तो आप फिर क्यों कर, फिर क्यों सुख सुविधाओं की बात कर रहे हैं जब आप जीतेंगे ही नहीं?
हमने ये नहीं कहा कि हम नहीं जीतेंगे।
आपने ही कहा कि सपा के साथ नहीं गए तो ना वो जीतेंगे ना हम जीतेंगे। चलिए अटक गया, चलिए मामला फंस गया, पेच फंस गया, चलिए ठीक है। अब आखिरी कमेंट था नेताओं से, एक बार जोरदार तालियां हो जाए सभी नेताओं के लिए इतने शानदार तरीके से जवाब देने के लिए। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी शानदार तरीके से जवाब दिए। सभी नेताओं ने बड़े आकर्षक, बड़ी शानदार तरीके से जवाब दिए, सीधे जवाब दिए, ये बड़ा अच्छी बात है। इसके साथ ही साथ जो लखनऊ मध्य की जनता थी उसके लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत जोरदार तालियां होनी चाहिए। आप लोगों ने बड़ी खूबसूरती के साथ जवाब दिए। इसी के साथ हमारा जो कारवां है, हमारा जो कारवां है वो लखनऊ मध्य आ चुका है। लखनऊ देश की uttar pradesh की, माफ कीजिएगा, uttar pradesh की राजधानी है। दिल्ली का जिक्र इसलिए आ गया क्योंकि आपकी जब भी शक्ल दिखती है तो दिल्ली ही दिल्ली नजर आता है। फिलहाल लखनऊ था ये और यहाँ से हमारा कार्यक्रम था। कार्यक्रम में सब कुछ ठीक रहा, बढ़िया रहा। इससे हम आगे बढ़ेंगे और हमारा कारवां अगली विधानसभा पहुंचेगा, जहां से हम कार्यक्रम करके ये जानेंगे कि जमीनी हकीकत क्या है, नेता क्या कुछ बोल रहे हैं, समस्या के साथ समाधानों पर भी बात होगी। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।